Good morning friends, you are most welcome at your Mathuriya classes. दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, आज आपका सीईटी का जो एग्जाम था शिफ्ट नंबर थ्री वो आपका हो चुका है। और जैसे कल भी हमने शिफ्ट वन और शिफ्ट टू यानी सीईटी के पेपर हमने आपको यहाँ पर सोल्व कराए, उसी प्रकार आज भी हमारे MATHURIYA CLASSES की पूरी टीम आपको प्रत्येक सब्जेक्ट से जो, अ, क्वेश्चंस पुटअप हुए हैं उन सबको यहाँ पर, अ, व्याख्या के साथ आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों आप मैक्सिमम हमसे जुड़िएगा। और आज सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं अपने english सब्जेक्ट का पेपर, जिसमें लगभग ट्वेल्व क्वेश्चंस आपसे आज पूछे गए हैं, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों नंबर सेवन पर है। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वह सेवन नंबर है दोस्तों english का। अच्छा दोस्तों, अपना फर्स्ट क्वेश्चन जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, और ये अपना नंबर सेवन क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर सेवन क्वेश्चन जो है ये टेक्निकल टर्म से जो रिलेटेड वोकेबलरी है उससे पूछा गया है। और यहाँ कहा गया कि अमेंडमेंट, अमेंडमेंट का क्या मतलब होता है के लिए सही पारिभाषिक शब्द कौन सा है। तो दोस्तों अमेंडमेंट जो होता है ये सुधारना होता है, सुधार करना होता है। और सुधार करने को आपके जो एक टेक्निकल टर्म्स के अंदर जो लैंग्वेज है हिंदी में वो दोस्तों होता है संशोधन। तो यहां पर जो आपका आंसर है दोस्तों वो आपका संशोधन आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जस्ट इसके नीचे दोस्तों नंबर एट है, और वो है दोस्तों आपका ये जस्ट नीचे ही आपका यहां पर देखिएगा नंबर एट क्वेश्चन ये कह रहा है कि choose the correct alternative for the translation of the technical terms. यहां पर जो टेक्निकल टर्म्स अनुपूरक है इसका english मीनिंग क्या होगा। तो दोस्तों प्रैक्टिशनर जो होता है इसको व्यवसायी कहते हैं, और प्लोटर जो होता है इसको आलेख, आलेखक कहते हैं, यानी ध्रुव करना एक तरह से। और बैक प्लेन जो होता है पक्षतल होता है, ये पक्षतल। और आपका जो आंसर दोस्तों यहां पर है अनुपूरक जो हम कहते हैं सप्लीमेंट को, इसे हम सप्लीमेंट कहते हैं और इसे परिशिष्ट भी कहते हैं। सप्लीमेंट यानी कि अनुप-, आपका अनुपूरक, या इसे परिशिष्ट भी कहते हैं।
तो आपका दोस्तों जो यहाँ पर आंसर है वो आपका सप्लीमेंट है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों वह है 15। english में नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह है आपका 15 क्वेश्चन है। तो आपका 15 क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर 15 क्वेश्चन जो है, और दोस्तों ये 15 क्वेश्चन जो है ये नरेशन स्पीच का है, यानी कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट से रिलेटेड ये क्वेश्चंस आपसे पूछा गया है, जहां पर इनडायरेक्ट स्पीच को डायरेक्ट में कन्वर्ट करवाया है। ऐसा ही आपके कल शिफ्ट 1 में भी इसी प्रकार से पूछा गया था। दोस्तों यहां पर आपका क्वेश्चन है कि ही इंक्वायर्ड, उसने पता लगाया, जांच किया, पूछा, वेदर की या क्या, his name was not Hemant, क्या उसका नाम हेमंत, हेमंत नहीं है। दोस्तों यहां पर इसको हम अब ये दे रखा है I N में, यानी कि इनडायरेक्ट नरेशन में, इसको कन्वर्ट करना है डी एन में। सबसे पहला पॉइंट तो ये बनता है कि इंक्वायर्ड को दोस्तों हम सेड टू में कन्वर्ट करेंगे। सेड टू हिम यहां पर है, यहाँ अकेला सेड है, यहाँ सेड टू हिम है और यहाँ भी सेड टू हिम है। अब ये यहाँ पर वोज वर्ब दे रखा है, इसका मतलब दोस्तों ये पहले प्रेजेंट में रहा होगा, इज एम आर में पूछा गया होगा। दोस्तों यहाँ पर पहले हमें वॉज को इज में कन्वर्ट करना है। यहाँ पर वॉज है दोस्तों, यहाँ पर भी वॉज है, और एक यहाँ पर इज है और एक आपका यहाँ पर इज है। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ऑलरेडी हिज दे रखा है और इस थर्ड पर्सन है, इसको चेंज नहीं किया गया। और इसने कहा कि उसने उससे कहा, अगर कोई किसी से पूछेगा तो उसके बारे में पूछेगा कि क्या आपका हेम-, नाम अहमद नहीं है। दोस्तों आपका जो आंसर होगा वो आपका डी आंसर होगा, क्योंकि सेट टू का हमने इंक्वायर्ड में चेंज कर दिया, हेल्पिंग और स्टार्ट इसलिए इसको इफ या वेदर से जोड़ दिया दोस्तों यहाँ पर। और नेक्स्ट जो है आपका यहाँ पर ये जो नोट यहाँ हेल्पिंग और साथ में आ गया, ये योर सेकंड पर्सन जो है इसको object second person object him के अकॉर्डिंग चेंज किया गया और हिम के अकॉर्डिंग यहाँ पर हिज हो गया, हिज नेम, और फिर आगे हेल्पिंग वर्ब का यूज सब्जेक्ट के बाद में कर दिया गया, तो his name was not Ahmad, और नॉट जो हेल्पिंग वर्ब के बाद में ही आता है। तो दोस्तों आपका जो आंसर है वो आपका डी आंसर है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर 36, जो आपका एंटोनिम्स यानी कि विलोम शब्द का क्वेश्चन है। 36, 36 क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने यहाँ पर है और ये पूछ रहा है कि choose the correct antonyms of the following word from the option given. Freedom दोस्तों होती है आजादी, इसका एंटोनिम्स बताना है। आजादी, स्वतंत्रता, तो इसका अपोजिट क्या होगा? लिबर्टी स्वतंत्रता होती है दोस्तों। इंडिपेंडेंस भी आत्मनिर्भर यानी स्वतंत्रता ही होती है। जैसे हमारी कंट्री इंडिपेंडेंस है, उसके अर्थ में अपन इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं। और अनचेंज्ड मतलब चेंज्ड यानी बंधन में होना, और अनचेंज्ड यानी बंधन मुक्त होना, मतलब होता है बंधन मुक्त, यानी ये भी आजादी है। स्लेवरी दोस्त होती है दासता या गुलामी। गुलामी मतलब परतंत्रता हो गई, किसी के अंडर में कार्य करना। दोस्तों यहाँ पर जो आपका आंसर है वो स्लेवरी है, यानी कि गुलामी है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका sixty, sorry fifty three, fifty three जो है आपका प्रेपोजिशन का क्वेश्चन है। प्रेपोजिशन का क्वेश्चन है 53। दोस्तों ये 53 आपका क्वेश्चन है। Choose the correct preposition to fill in the blank. और यहाँ पर आपके इसमें चार प्रेपोजिशन इनका यूज करना है, बियॉन्ड, सिंस और ऑफ और बिसाइड्स। वार्निंग चेतावनी दी गई है। नो अनऑथोराइज्ड पर्सनल, पर्सनल दोस्तों होता है कर्मचारियों का समूह, इसे स्टाफ कहते हैं। एक पर्सनल आपका जो पर्सन से बना, व्यक्ति से व्यक्तिगत, यहाँ पर सिंगल एन, यहाँ पर डबल एन है। ये कर्मचारियों का समूह होता है कि अनऑथोराइज्ड, ऑथोराइज्ड जो कर्मचारियों का समूह है वह इस पॉइंट से बहुत परे है। सिंस होता है पॉइंट ऑफ टाइम के पहले, निश्चित समय के पहले हुई परफेक्ट कंटिन्यूस tense में होता है, जहाँ पर been plus, been plus first form plus ING होती है। ऑफ का मतलब काके की संबंध व्यक्त करता है, और बी साइड्स होता है बगल में होना, बी यानी होना, सॉरी बी साइड्स एस लगा हुआ है, के अलावा, के अलावा होता है। दोस्तों यहाँ पर जो आंसर होगा वो आपका बिहोंड होगा, यानी सभी जो अनऑथराइज्ड पर्सनल स्टाफ का जो समूह है वह इस पॉइंट से दूर है, परे है। तो यहाँ पर आंसर आपका बिहोंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों 61, 61 क्वेश्चन जो है आपका पैसेज का क्वेश्चन है।
और ये आपका क्वेश्चन है दोस्तों, इसे ये जो क्वेश्चन है आपका, इसमें दोस्तों हमने पूरा पढ़ करके आपको हमने डायरेक्ट आंसर बताया यहाँ पर। इसका जो आंसर है दोस्तों, इसमें ये पूछा गया है कि ये पैसेज किससे रिलेटेड है। यहाँ पर जो एक क्वेश्चन पूछ रहा है कि the passage is primarily concerned with, ये किससे संबंधित है। तो इस पूरे पैराग्राफ में दोस्तों जो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इनके सिम्टम्स के बारे में ही बार-बार रिसर्च किया गया है। दोस्तों आपका आंसर यहाँ पर डी है और आप इस पैसेज में देख भी सकते हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर जो आपका यहाँ बताया गया है कि ये कह रहा है विदाउट ट्रीटमेंट विद इन, यहाँ पर है, ये देखिए यहाँ पर जो है कि वह ये थेरेपी, एंटीबायोटिक थेरेपी, और यहाँ दे रहा सजेस्ट किया है किसके बारे में कि ये देखिए आपका, अ, recent research antibiotic resistant bacterial, ये जो दोस्तों यहाँ पर है ये बैक्टीरियल स्ट्रेंथ इनके बारे में बताया गया है और आगे भी इसी का ही रिसर्च किया गया है। ये जो एग्जाम्पल दे रहा है यहाँ पर, ये देखिए bacterial infection will be resolve से जो भी है। अच्छा दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो आपका डी आंसर होगा। अब तो यहाँ पर आंसर दोस्तों आपका डी है, क्योंकि इसमें सारी कहानी किसके बारे में, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के बारे में है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 78, टीवी क्यों नहीं चल रही? 78 क्वेश्चन है दोस्तों आपका यहाँ पर, 78, 78 क्वेश्चन है। 78 क्वेश्चन जो है वोकैब का क्वेश्चन है और इसमें सिनोनिम्स पूछा गया है। सिनोनिम जिसे हम कहते हैं पर्यायवाची शब्द, सिमिलर वर्ड, सिमिलर वर्ड हम इसे कहते हैं। तो यहाँ पर सिमिलर पूछा गया है किसका, डिफॉर्म, जिसका मतलब दोस्तों होता है बिगाड़ना, बिगाड़ना, जिसका आंसर तो आपका डिस्टॉर्ट होता है, बिगाड़ना। ये जो फैशन है ये पहनावा होता है, ये दोस्तों आपका पहनावा होता है। और ब्यूटीफाई जो होता है दोस्तों वो सुंदर बनाना होता है। और मोल्ड जो है ये ढांचे में ढालना होता है, ढांचे में ढालना, ये ढांचे में डालना होता है। और very good morning Saroj ma'am. दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर जो आपका आंसर है, आपका आंसर कौन सा है, डिस्टॉर्ट मतलब बिगाड़ना, ब्यूटीफाई सुंदर बनाना, फैशन आपका पहनावा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों आपका यहाँ पर वो है आपका 105, 105 क्वेश्चन, 105 क्वेश्चन।
105 क्वेश्चन दोस्तों आपका ट्रांसलेशन का क्वेश्चन है। ये दोस्तों आपका ट्रांसलेशन का क्वेश्चन है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि translate the following sentence into Hindi, Hindi में आपको इसको ट्रांसलेट करना है। तो he called a taxi for me, उसने मेरे लिए, मेरे लिए एक टैक्सी बुलाई। यहाँ पे कह रहा है उसने मुझे टैक्सी पुकारा, पुकारा नहीं है बुलाई है। कॉल्ड की मीनिंग देख लीजिएगा, यहाँ बुलाई है, यहाँ लाया ब्रोट होता है और यहाँ कहा सैड होता है। तो सद-, सीधी मीनिंग यहाँ पर कॉल्ड से मिल रही है आपको कि उसने मेरे लिए एक टैक्सी बुलाई, यानी दोस्तों आपका आंसर यहाँ पर बी होगा। यहाँ पर आपका आंसर होगा दोस्तों बी। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर 130 है दोस्तों, इस बार 130 पे देखिएगा, 130। और दोस्तों ये रहा आपका क्वेश्चन 130, चूज द करेक्ट ऑप्शन। ये कह रहा है कि the tone of a circular should, circular की टोन क्या होनी चाहिए दोस्तों। सर्कुलर होता है सर्कुलेट यानी चारों तरफ घूमने वाला। आपने देखा होगा कि जब आप किसी स्कूल में पढ़ाई करते थे वहां पर 10 क्लासरूम हुआ करते थे कि 6 से फिर 7 8 9, फिर 9 ए 9 बी और 10 ए 10 बी, इस पर 11 12। अब अगर कोई, अ, भी मैसेज अगर प्रिंसिपल साहब को सभी टीचर्स को देना हो, सभी स्टूडेंट्स को देना हो, तो मैसेज तो सेम रहेगा। ये तो है नहीं कि भाई english वाले को अलग मैसेज देंगे, 9th क्लास को अलग देंगे, 10th को अलग देंगे। जैसे कोई, अ, लीव के बारे में, अवकाश के बारे में बताना हो, कोई प्रोग्राम के बारे में बताना हो, तो मैसेज टाइप करके लिख करके और पियोन को देता था। पियोन सभी रूम्स के अंदर सर्कुलेट कर घूमता था और जिसके पास भी मैसेज गया उससे साइन करवा के लाया करता था। तो दोस्तों मैसेज भी सेम होता था, ऑडियंस यानी कि जो जिनके पास मैसेज गया वो भी सेम होते थे। तो दोस्तों ये कह रहा है कि remain the same for any kind of audience, यानी किसी प्रकार का ऑडियंस हो, जैसे यहाँ पर ऑडियंस का, जैसे 9th क्लास का टीचर हो, 10th का हो, 11th का, 12th का हो, तो उन सभी को मैसेज तो दोस्तों सेम ही देना होगा ना। तो यहाँ पर वैसा आंसर तो आपका ए ही है, होमरस होगा नहीं, सामंजस्य वाला, स्ट्रिक्ट कठोर नहीं होगा, और डिफरेंट काइंड्स हो के बाद डिफरेंट मैसेज नहीं जाएगा दोस्तों, मैसेज एक ही होता है। और जैसे कि एक जो सीनियर ऑफिसर होता है अपने मैनेज जूनियर ऑफिसर को अगर कोई मैसेज दे तो मैसेज दोस्तों सेम होगा, डिपार्टमेंट अलग-अलग हो सकते हैं <clears throat> क्योंकि आप सभी को सेम मैसेज देना चाह रहे हैं। इसका दोस्तों आंसर आपका ए। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है 141, 141 क्वेश्चन दोस्तों आपका यहां पर।
141 क्वेश्चन है दोस्तों, 141 ये है दोस्तों आपका क्वेश्चन जो आपका है एक्टिव पैसिव से related. Change the voice of the following sentence from the option given below. और यहाँ पर क्वेश्चन है कि who teaches you such things. तो यहाँ पर मैंने कल ही बताया था कि अगर आपको एक्टिव पैसिव तुरंत फाइंड करने हो तो मेन वर्ब को फोकस किया करो। दोस्तों यहाँ पर मेन वर्ब है टीचेस। टीचर्स दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म है, तो हमें पैसिव में बी की फर्स्ट फॉर्म देखनी है जो होती है दोस्तों is M R. Is M R देख लीजिएगा, आगे टीच की थर्ड फॉर्म देख लीजिए taught. Is M R taught आपको देखना है। यहाँ पर दोस्तों वर है, यहाँ पर भी वर है, यहाँ पर वोज है, ये तीनों ही पास्ट tense हो गए। तो दोस्तों आपका आंसर सीधा सा बन रहा है आर वाला आर और ये टॉट, यानी कि बी आंसर आपका है। ज्यादा माइंड भी नहीं लगाने की आवश्यकता, केवल बी प्लस थर्ड फॉर्म देखनी है और जो मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है दोस्तों वही बी की फॉर्म देखनी होती है। तो यहाँ पर आपका आंसर है बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 144, 144 क्वेश्चन जो है दोस्तों आपका, fill in the blanks with the appropriate article. ये आर्टिकल का क्वेश्चन है और eat banana every day to keep yourself healthy, ये एक तरह से प्रोवर्ब भी है कि रोज अगर आप एक केला खाएंगे तो एन एप्पल होना चाहिए था, लेकिन बनाना लिख दिया तो आपको हमेशा क्या रखेगा, स्वस्थ रखेगा। वैसे डॉक्टर कहते हैं कि एन एप्पल, ठीक है, जो डॉक्टर को हमेशा दूर रखता है, तो लेकिन यहाँ पर इसका बनाना का प्रयोग किया। दोस्तों बनाना आपका सिंगुलर नाउन है और बै यानी कि कॉन्सोनेंट, यानी बै कॉन्सोनेंट का साउंड यहाँ पर आ रहा है। दै को ये विशेष है नहीं कि एक ही केला रोज खाना हो और वही एक हो, उसी को अगले दिन खाना हो, ऐसे यहाँ कोई पर्टिकुलर नहीं बन रहा है। जीरो आर्टिकल यहाँ पर आएगा नहीं क्योंकि आपका काउंटेबल नाउन है। बै का इसमें आपका जो कॉन्सोनेंट साउंड भी है, अतः एन भी नहीं होगा ना ये आएगा। इसमें आंसर दोस्तों ए, यानी कि ईट ए बनाना एवरीडे, रोज एक केला खाएंगे, इससे आप क्या रहेंगे, हेल्थी रहेंगे। क्लियर फ्रेंड। अब आपका लास्ट क्वेश्चन आज का english का जो है वह है दोस्तों आपका लास्ट क्वेश्चन 149। 149 क्वेश्चन जो है दोस्तों ये tense का क्वेश्चन है, ये रहा।
दोस्तों ये choose the correct tense of the verb given in the brackets. यहाँ पर जो है कह रहे हैं कि ब्रैकेट में जो वर्ब उसके सही वर्ब बताइएगा। दोस्तों ध्यान रहे, हमेशा ध्यान रखना कि डू और डज और डिड के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है, सेकंड और थर्ड फॉर्म या I N G, S, E C S, S या ई एस एन किसी का भी प्रयोग नहीं होता। और यहाँ पर डू दे रखा है तो डू के साथ दोस्तों केवल फर्स्ट फॉर्म आती है, ये स्पीक जो कि त्यों आ जाएगी। आंसर दोस्तों आपका बी है, क्योंकि ये थर्ड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है जो हेड के बाद में आती है। Speaking is M R was were के बाद आएगी। स्पोक जो सेकंड फॉर्म है और सेकंड फॉर्म से पहले कभी कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं होती। तो दोस्तों ये था हमारे english का पेपर, जो देखा जाए तो काफी इजी लेवल था इसका, है कि मान लो कोई एक दो क्वेश्चन आपको लग रहे होंगे, बाकी काफी इजी क्वेश्चन था। तो दोस्तों अब आपका नेक्स्ट जो है वो हिंदी सब्जेक्ट के आपको यहाँ पर क्वेश्चंस के जो आंसर हल कराए जाएंगे, तो बने रहिए, जुड़े रहिएगा। ठीक है दोस्तों, तो हमारे मैम आती हिंदी वाली, तो उनसे आप हिंदी के क्वेश्चंस के आंसर देखिए।
नमस्कार मित्रों, गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। और हिंदी का जो पेपर आया है वो कल जैसा ही लेवल का है, सामान्य पेपर है, बहुत हार्ड नहीं है और जो पढ़ाया गया है उसी में से लिया गया है। तो पेपर सॉल्यूशन करते हैं मुस्कुराहट के साथ, क्योंकि पेपर उसी में से आया है। जिस समास में पहले शब्द के बाद कारक चिन्ह किसी न किसी रूप में विद्यमान रहता है उसे कहते हैं। कारक चिन्ह किसी न किसी रूप में विद्यमान रहता है उसे कहते हैं। तो देखिए, कारक चिन्ह किसी न किसी रूप में विद्यमान रहेगा, वो कौन सा समास है? अलूक तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना सत्ताईस।
सत्ताईसवां क्वेश्चन है, चींटी के पर निकल लगना मुहावरे का सही अर्थ है। चींटी के पर लगना, देखो मुहावरा है, मुहावरे का सही अर्थ है जवाब न देना, घबराहट होना, अधिक घमंड करना, विनाश के लक्षण प्रकट होना। तो चींटी के पर लगना मुहावरे का क्या अर्थ होगा? अधिक घमंड करना। मुहावरे का अर्थ है अधिक घमंड करना, और जो आपको नोट्स दिए थे उसी में से ज्यों का त्यों उठाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 28, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द अशुद्ध हैं? आपको ये देखना है कि सबके सब जो शब्द हैं वो क्या है? अशुद्ध हैं। शब्द शुद्धि में से आया है। देखो कृत कृत्य ये भी सही है, केस, औषध, श्रृंगार, संग्रहित, ऐक्य, तदुपरांत, तत्वाधान, तदंतर, ये सारे के सारे सही हैं। इसमें ऑप्शन हो जाएगा डी। ये इस प्रकार से लिखा जाएगा, कौन्तेय, ये कृति हो जाएगा और ये हो जाएगा कैकेयी। इस प्रकार से ये इनके शुद्ध रूप हो गए। ये तीनों के तीनों क्या हैं? अशुद्ध हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर, थर्टी फोर क्वेश्चन, क्षणिक क्रोध जीवन नष्ट कर देता है, वाक्य में कौन सा विशेषण है? आपके पढ़ाए हुए में से ही पेपर आ रहे हैं। थैंक यू सभी को, गुड मॉर्निंग। क्षणिक क्रोध जीवन नष्ट कर देते हैं, वाक्य में कौन सा विशेषण है? तो देखो विशेषण जो है परिमाण में क्या होता है? नाप होता है। संख्यावाचक में संख्या, गुणवाचक, संकेतवाचक। तो क्षणिक क्रोध जीवन नष्ट कर देता है, तो जीवन जो नष्ट हो रहा है उसकी तरफ क्या किया गया है? संकेत किया गया है। तो इसमें क्या हो जाएगा? डी। ऑप्शन क्या होगा? संकेतवाचक। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना 56, फिफ्टी सिक्स, पथ भ्रष्ट शब्द में कौन सा समास है? पथ भ्रष्ट, अब इसमें देखो पथ भ्रष्ट का मतलब होता क्या है? पथ यानी पद, रास्ता, भ्रष्ट यानी हट जाना, पद से हट जाना, रास्ते से हट जाना। तो करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष, अधिकरण तत्पुरुष और अपादान तत्पुरुष। तो देखिए इसमें ऑप्शन में जो राइट आंसर है वो क्या होगा? अपादान तत्पुरुष। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो तत्पुरुष है वो पथ भ्रष्ट यानी रास्ते से हटा जा रहा है, अलग हुआ जा रहा है, तो जहाँ अलग होता है वहाँ पर होगा अपादान तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना sixty two, sixty two, sixty two question है, आह्वान शब्द का विलोम है। देखिए आह्वान का मतलब होता है बुलाना, आह्वान का मतलब क्या होता है? बुलाना। तो इसका विलोम क्या होगा? विसर्जन। विसर्जन का मतलब है त्याग देना, तो विलोम शब्द क्या होगा इसका? विसर्जन। 62 का आह्वान यानी बुलाना, विसर्जन यानी त्याग देना या छोड़ देना। आगे है 70, निम्नलिखित में से प्रत्यय सहित शब्द कौन सा है? अब इसमें देखो प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है जिसमें प्रत्यय नहीं है। तो उपसर्ग किसे कहते हैं? जो मूल शब्द के पहले लगता है और प्रत्यय मूल शब्द के बाद में लगता है। तो देखिए यहाँ पर मूल शब्द क्या है? पुत्र, और क्या जुड़ा हुआ है? वत। यहाँ पर मूल शब्द क्या है? पत्र, और क्या जुड़ा हुआ है? कार। यहाँ पर मूल शब्द क्या है? धैर्य, और क्या जुड़ा हुआ है? वान। अब यहाँ पर देखो ये शब्द क्या है? दुस, और क्या है? साहस।
तो उपसर्ग हो गया यहाँ पर तो, और ये बाद में जुड़ रहे हैं तो क्या प्रत्यय है? तो प्रत्यय रहित पूछ रहे हैं, जिसमें प्रत्यय नहीं है, क्या है? उपसर्ग है। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए। ऑप्शन क्या होगा? ए। ए क्यों हो रहा है यहाँ पर? क्योंकि यहाँ इस शब्द में क्या है? उपसर्ग जुड़ा हुआ है। उपसर्ग कौन सा है? दुस। दुस उपसर्ग है। हलंत। और मूल शब्द क्या है? साहस। मूल शब्द क्या है? साहस है। ये आपको करवाया भी था क्लास में। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा सरकारी पत्र नहीं है? पत्रों के बारे में आपको क्लास में विस्तृत रूप से बताया गया था, समझाया गया था, और आपने, मुझे उम्मीद है, देखते ही क्वेश्चन को सोल्व कर दिया होगा। तो देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सरकारी पत्र नहीं है? आपको बताया था अधिसूचना, परिपत्र, अनुस्मारक और आवेदन पत्र। तो अनुस्मारक भी है, अधिसूचना भी है, परिपत्र भी है, सरकारी पत्र कौन सा नहीं है? आवेदन पत्र। आवेदन का मतलब होता है कि कोई भी वैकेंसी निक-, निकलती है उसमें हम अप्लाई करते हैं, उसको क्या कहेंगे? आवेदन। तो आवेदन पत्र सरकारी पत्र नहीं है। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वन जीरो फोर में क्या हो गया? एक सौ चार नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस विकल्प में भाववाचक संज्ञा युक्त शब्द है? निम्नलिखित में से क्या पूछ रहे हैं? भाववाचक संज्ञा युक्त शब्द। भाववाचक संज्ञा युक्त शब्द। तो भाववाचक संज्ञा युक्त शब्द कौन सा है?
भाववाचक संज्ञा युक्त शब्द है। तो इधर देखिए, मोहन और लड़का। मोहन व्यक्तिवाचक है, लड़का जातिवाचक है, गंगा व्यक्तिवाचक है, जयपुर व्यक्तिवाचक है, पहाड़ जातिवाचक है और नदी भी क्या है, जातिवाचक। तो भाववाचक संज्ञा युक्त जिसमें भाव हो तो क्या है, बचपन और योग्यता। 104 नंबर में जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, सी। हमारा लास्ट क्वेश्चन है 142, लास्ट क्वेश्चन 142, 142। तो इसमें देखिए ऋग्वेद शब्द का सही संधि विच्छेद है। ऋग्वेद शब्द का सही संधि विच्छेद है। तो आपको समझाया था संधि विच्छेद शब्द क्या होगा ऋग्वेद का। तो देखो ऋक धन वेद, ऋक धन वेद, ये वर्ग का कौन सा वर्ण है, प्रथम। प्रथम अक्षर अपने ही वर्ग के कौन से वर्ण में बदल रहा है, तीसरे वर्ण में बदल रहा है। तो यहाँ पर कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है ऋग्वेद में, और इसका विच्छेद क्या होगा, ऋक धन वेद। तो आंसर क्या होगा, बी, ऋक धन वेद। ये हमारे हिंदी के क्वेश्चंस थे जो बहुत ही आसान है, ठीक ले पेपर आया है। उम्मीद है बहुत अच्छा पेपर हुआ होगा आपका। और इसी कड़ी में आगे पेपर सॉल्यूशन कराने के लिए अगले वाले सर आ रहे हैं। नमस्कार।
दोस्तों गुड आफ्टरनून, MATHURIYA CLASSES के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपको मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चनों का सॉल्यूशन कराऊँगा। देखो पेपर बहुत सिंपल था और सारे क्वेश्चन अपनी बुकलेट से हुबहू आए, एक भी क्वेश्चन अपनी बुकलेट से बाहर नहीं था और बहुत ही सिंपल सारे क्वेश्चन जिनका डाटा भी चेंज नहीं हुआ था। देखो क्वेश्चन नंबर तीन ये कह रहा है, ए यदि ऊंचाई को दुगना कर दिया जाए और आधार को बीस परसेंट कम कर दिया जाए तो त्रिभुज के पुराने क्षेत्रफल और नए क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। अब देखो इसमें बात परसेंटेज की की गई है तो अपन परसेंटेज की कैलकुलेशन हमेशा सौ से करते हैं। तो देखो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे में दो आधार गुणे में ऊंचाई। मैंने मान लिया अपने पुराने त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए अपने को आधार मेरा कितना सौ और ऊंचाई भी मैंने कितनी मान ली सौ। अगर मैं क्षेत्रफल की बात करूं तो एक बटे में दो आधार सौ और गुणे में कितनी ऊंचाई भी सौ, तो ये दो से कैंसिल आउट, तो ये कितना हो गया पचास, तो ये कितना हो गया पांच हजार। अब देखो उसने क्वेश्चन क्या कहा है, उसने क्वेश्चन कहा है अपने से कि ऊंचाई को दोगुना कर दिया जाए, तो मैंने ऊंचाई कितनी मानी थी सौ, तो अब यहाँ पे अपन ऊंचाई को क्या कर रहे हैं दोगुना, तो ऊंचाई को दोगुना कर दिया तो ऊंचाई मैंने कितनी कर दी दो सौ। और फिर उसने कहा है आधार को बीस परसेंट कम कर दिया जाए, तो बीस परसेंट मतलब सौ, तो इसको क्या कर दिया मैंने अस्सी। अब अपन नए त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो एक बटे में दो, आधार मेरा कितना दो सौ गुणे में अस्सी, तो यहां से दो से कितना कट गया सौ, तो ये हो गया आठ हजार। अब देखो उसने क्या पूछा था अपने से कि त्रिभुज के पुराने क्षेत्रफल और नए क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। तो देखो पुराना क्षेत्रफल तो अपना पांच हजार और नया क्षेत्रफल कितना अपना आठ हजार, इनका अनुपात निकालेंगे तो पांच अनुपात आठ, तो अपना ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, बहुत ही सिंपल, सारे बुकलेट से हुआ हूं बिल्कुल एज it is. अब देखो क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर नौ का है कि log four M L plus M upon K. अब देखो log four four L M upon K. अब देखो आप इसको ऐसे करो log m upon n, तो देखो log m upon n क्या होता है, log m minus log n. तो देखो log m की जगह पे log four L M minus log k. अब देखो माइनस में क्या आ रहा है, log k। अब देखो तीन ऑप्शन, अपने तीन ऑप्शन इसमें देखो log plus में k, log plus में k, ये दोनों ऑप्शन तो कैंसिल आउट। अब अपना कौन सा होगा, log के दो माइनस में इसमें। अब देखो यहाँ पे दो इक्वेशन होगा, log m n, तो log n, अब देखो इसको लिख सकता हूं मैं log चार को लिख सकता हूं मैं log दो का स्क्वायर और L M minus log k। अब देखो यहाँ पे स्क्वायर तो दो को आगे ले आएंगे तो टू log के। अब देखो ये ऑप्शन में कहां रहा है टू log दो, तो देखो टू log दो कहां रहा है ये, तो अपना ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, सही होगा। और अपन इसको एल अपॉन एम में खोलेंगे तो प्लस क्या होगा, log L plus log M और माइनस के log के, तो अपना कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अब देखो अपन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना सोलवा। देखो क्वेश्चन नंबर सोलवा क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि एक घन के किनारे में 20 परसेंट की वृद्धि कर दी जाती है, तो बताओ इसके आयतन में कितने परसेंट की वृद्धि होगी। अब देखो घन के किनारे में हो रही है 20 परसेंट की वृद्धि, तो देखो घन का आयतन, घन का आयतन कितना होता है, भुजा क्यू। अब देखो भुजा क्यू, किनारे मतलब किनारे कह लो चाहे भुजा कह लो। देखो बात कीजिए बीस परसेंट की बात करें, मैंने मान ली भुजा कितनी हो गई सौ, तो इसका आयतन कितना हो जाएगा सौ का क्यूब, सौ का क्यूब कितना हो गया एक लाख। अब देखो फिर उसने क्या कहा है बीस परसेंट की वृद्धि, तो सौ में बीस परसेंट की वृद्धि करेंगे तो कितना हो गया एक सौ बीस। अब देखो उसका आयतन निकालना है अपने को, आयतन की बात कर रहे हैं तो एक सौ बीस का क्यूब, एक सौ बीस की क्यूब करेंगे तो देखो बारह का क्यूब होता है, बारह का क्यूब होता है सत्रह सौ अट्ठाईस और इसकी कितनी जीरो, तीन जीरो, ठीक है ना। अब देखो कितना बड़ा अपना, ये बड़ा अपना इतना, और कितने पे, एक लाख पे।
इंटू में सौ, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, इससे ये ज़ीरो, तो कितना बचा? बहत्तर पॉइंट आठ। तो बहत्तर पॉइंट आठ कितने में? ऑप्शन नंबर बी, और यही अपना आंसर है। अब देखो क्वेश्चन नंबर अठारहवां, ये जो रीजनिंग का क्वेश्चन है, देखो रीजनिंग का क्वेश्चन है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। इसमें क्या कहा है अपने को, ये कह रहा है कि अपने को यदि एक काल्पनिक भाषा में जीरो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ को क्रम से L M N O P Q R S T से प्रतिस्थापित किया गया है और 21 को एन एम लिखा गया है। देखो ये काल्पनिक भाषा में अपने को कोड दे रखे हैं और कोड को एल एम एन इनसे दर्शाया गया है। अब देखो अपने से क्या पूछा है, अपने से पूछा है T O minus Q R गुणे में एम एन। तो देखो टी का कोड कितना, देखो टी कहां पे आ गया एक से से, तो टी का कोड कितना हो गया आठ, टी का कोड आ गया आठ। ओ, ओ का कोड कितना आ गया एल एम एन ओ, तो टी का कोड जीरो एक दो तीन, तो ये कितना हो गया तिरासी। केवल अपने को वैल्यू वहां से निकालनी है और अपने को इसमें रखनी है। माइनस क्यू, क्यू कितने नंबर पे, पांचवें नंबर पे, तो पांचवें नंबर पे कितना चार। ऐसे ही आर, आर कितने नंबर पे एक दो तीन चार पांच छह सात, तो इस पे देखो एक दो तीन चार पांच छह, तो ये कितना हो गया छियालीस। और एम एन इसने कहा था इक्कीस को एन एम लिखना है, इसका जस्ट अपोजिट मल्टीप्लाई में कितना हो जाएगा बारह। अब देखो तिरासी में से छियालीस लेस करेंगे अपन, तो ये सात और यहां हो गया पांच, तो ये हो गया सैंतीस, सैंतीस गुणे में कर दो बारह, तो देखो सात दूनी बारह सत्ते चौरासी, आठ बारह तीय छत्तीस, छत्तीस और आठ कितने हो गए आठ और छह चौवालीस, सॉरी देखो ये बात बते थर्टी सेवन इंटू में ट्वेल्व, इसको देखो सात दूनी चौदह, तीन दूनी छह और एक सात, और ये हो गया सैंतीस, ये चार, ये चार और ये चार। अब देखो इसको अपने को देखना चार चार, तो देखो ओ एन पी अपने आंसर क्या होगा ये वाला। अब देखो अपना क्वेश्चन कौन सा है, क्वेश्चन नंबर चौबीस, सीधा मान रखना था अपने को। देखो क्वेश्चन नंबर चौबीस कह रहा है कि छत्तीस घंटों में एक घड़ी की सुइयां कितनी बार मिलती हैं। अब देखो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो रीजनिंग के क्वेश्चन में देखो बारह घंटे में घड़ियों की सुइयां कितनी बार मिलती हैं, ग्यारह बार मिलती हैं। बारह घंटे में ग्यारह बार, चौबीस घंटे में मिलती हैं बाईस बार, तो अपने से कितना पूछा है छत्तीस घंटे, तो छत्तीस घंटे में कितनी बार मिलेंगी अपने को मिलेंगी छत्तीस, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह तीन तैतीस। अगर देखो यहां बारह में ग्यारह बार हो रही है तो बारह का कितना गुना तीन गुना, तो बारह तीन छत्तीस, ऐसे ही ग्यारह का तीन गुना कितना हो जाएगा तैतीस, तो कितनी बार मिलेंगी तैतीस, और यही अपना डी आंसर है।
अब देखो क्वेश्चन नंबर 26, देखो क्वेश्चन नंबर 26 बहुत ही इजी था। इसमें अपने से कहा गया है कि एक राशि साधारण ब्याज पर 25% वार्षिक ब्याज की दर से 4 वर्षों में अट्ठासी सौ रुपए हो जाती है। तो देखो यहां अपने को समय दिया हुआ है, टी का मान कितना 4, और कितनी परसेंट की दर से, 25% की दर से, तो अपने को रेट दी हुई है 25%, रेट दी हुई है 25%। अब उसने क्या कहा है, अट्ठासी सौ हो जाता है, तो अट्ठासी सौ क्या है अपना, ये, ये अपना मिश्रधन। तो देखो अपने को मिश्रधन दिया हुआ है, तो मिश्रधन दिया हुआ है कितना, अट्ठासी सौ, और अपने से पूछा क्या है कि बताओ वह राशि क्या है। राशि पूछे तो बोले मूलधन। तो देखो मूलधन निकालने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, फॉर्मूला होता है ब्याज बराबर मूलधन गुणे में समय गुणे में दर और बटे में कितना आ गया 100। अब देखो अपने पास ब्याज है, ब्याज कैसे निकालते हैं, मिश्रधन माइनस मूलधन से। तो मिश्रधन माइनस मूलधन बराबर मूलधन इंटू में समय गुणे में दर और बटे में कितना आ गया, 100 आ गया। अब देखो मूलधन मिश्रधन कितना दे रखा है, अट्ठासी सौ। देखो मैं ऊपर लिख रहा हूं अट्ठासी सौ माइनस का कितना एक्स, ये क्या क्या मान लिया मैंने, मूलधन मान लिया। तो एक्स गुणे में समय कितना दे रखा है 4 वर्ष, और दर कितनी दे रखी है 25, और बटे में कितना आ गया 100। अब देखो 25 चौके 100, 100 से ये 100 कैंसिल आउट, तो देखो अट्ठासी सौ और माइनस का एक्स और बराबर में कितना बचा एक्स, एक्स को इधर ले जाएंगे तो देखो अट्ठासी सौ माइनस के बराबर में कितने आ गए टू एक्स के, तो एक्स बराबर कितना आएगा चौवालीस सौ, तो चौवालीस सौ क्या आ जाएगा अपना मूलधन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यही अपना क्या है आंसर है। अब देखो क्वेश्चन नंबर 30, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन थे, थोड़ा सा एफर्ट लगाना था बस, लेकिन वो एफर्ट कब लगता है जब अपन अच्छे से मेहनत करते हैं। अब अपने को बुकलेट के क्वेश्चन निकाले नहीं और अपन कह दे कि पेपर टफ था, तो देखो वो चीजें नहीं है, बिल्कुल सिंपल था। अब इसमें क्या कहा गया है, एक ऊर्ध्वाधर छड़ की लंबाई और इसकी छाया की लंबाई का अनुपात एक अनुपात तीन है, तो बताओ सूर्य का उन्नयन क्या है। अब देखो छड़, तो मैंने कह दिया ये तो मेरी छड़ हो गई, और छड़ से के साथ क्या बनेगी छाया। तो देखो अपन कोई दीवार के सहारे खड़ा होते हैं तो अपन खड़े होने के साथ इधर छाया बनेगी, तो ये क्या बन गई छाया। और इसका अपने को दे रहा है छड़ की लंबाई, तो छड़ की लंबाई कितनी एक, और अपने पास छाया की लंबाई का अनुपात कितना रूट तीन। अब देखो ये भुजा एक, ये तीन, तो ये भुजा कितनी हो गई दो। लेकिन अब देखो अपने को देखना क्या है, डाटा अपने को दे रखा है एक और तीन, मतलब ये अपने को लंबाई दे रखी है और आधार दे रखा है। अब आप देखो लंबाई और आधार किसमें होता है, अपने पढ़ा होगा लाल बटे में कक्का। तो देखो लाल बटे में कक्का, जब अपने को डाटा गिवन हो, डाटा में अपने को लंबा लंबा गिवन है और आधार गिवन है, तो देखो लंब अपने पास एक, आधार अपने पास तीन, अंडर रूट तीन, तो अपन कौन सा चलेंगे? देखो लंब बटे में आधार, तो ये क्या हो गया टेन थीटा। तो देखो टेन थीटा बराबर कितना आ गया एक बटे में अंडर रूट तीन। अब देखो एक बटे में अंडर रूट तीन, ये किसका मान होता है? ये टेन थीटा में होता है, तीस डिग्री का मान। तो देखो टेन थीटा अपने को यहां गिवन है, टेन थीटा का मान ये, तो टेन थीटा बराबर कितना आ गया टेन तीस। अब अपन दोनों तरफ इसकी तुलना करेंगे तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा तीस डिग्री, और यही अपना आंसर था। तो इसमें कौन सा है ऑप्शन नंबर अपना डी, ये क्या है क्वेश्चन नंबर तीस का आंसर। अब देखो फिर इसके बाद क्वेश्चन तैतीस, ये आपके वर्गमूल घनमूल से था सब। इसमें क्या कहा गया है, अपने को कहा गया है ये जीरो पॉइंट जीरो चौसठ गुणे में छह पॉइंट पच्चीस बटे में जीरो पॉइंट जीरो इक्यासी गुणे में चार पॉइंट चौरासी। अब देखो बिल्कुल सिंपल, अब यहां पे देखो वर्गमूल निकालना है तो जीरो पॉइंट चौसठ को देखो तीन अंक बाद, तीन अंक बाद तो देखो अगर वर्गमूल निकालते हैं किसी संख्या का तो वर्गमूल के पेयर कितने पे, दो पे, और अगर वर्गमूल, अगर वर्ग किसी संख्या के वर्ग निकालने के लिए तो दो बार गुणा करते हैं और उसका वर्गमूल निकालने के लिए दो दो के जोड़े। तो यहां के देखो इसको लिख सकता हूं मैं पॉइंट आठ, जीरो पॉइंट आठ, छह पॉइंट पच्चीस, किसका वर्गमूल, किसका वर्ग पच्चीस का, कितने अंक बाद दो, तो इसमें वर्गमूल कितने टू पॉइंट फाइव। अंडर रूट में लिख रहा हूं, अगर अंडर रूट के बाहर निकालेंगे तो अपन सीधे बाहर लिख देंगे, तो इसको बाहर ही लिख देते हैं। देखो जीरो पॉइंट जीरो आठ गुणे में कितना दो पॉइंट पांच, इक्यासी किसका वर्ग होता है नौ का, तो इसको लिख सकते हैं पॉइंट कितना आ गया नौ, भाई दो तीन अंक बाद है तो इसके दशमलव दो, गुणे में कितना चार पॉइंट चौरासी, किसका वर्गमूल बाईस का, तो ये हो गया दो पॉइंट दो। अब देखो दो दशमलव इधर दो, ये तो ये दोनों दशमलव यहां से कैंसिल आउट, तो इसको मैं लिख सकता हूं आठ, इसको लिख दिया नौ, इसके देखो दो पॉइंट, इसका एक एक दशमलव, इनको कैंसिल आउट कर दो पच्चीस और इसको कर दो बाईस, दो से इसको हल्का करेंगे दो चौके आठ, दो से ग्यारह, तो देखो ऊपर गुणे कर दो पच्चीस चौके सौ और नीचे कितना आ गया नाइनटी नाइन। देखो ऑप्शन कौन सा है सौ बटे निन्यानवे, ऑप्शन नंबर सी, और यही अपना क्या था आंसर था। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन था अपना फोर्टी नाइन। ये फोर्टी नाइन क्वेश्चन अपने एक ग्राफ का था। फोर्टी नाइन क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, 49 कह रहा है अपने से कि एक ग्राफ है, इसका अपने को सारणी पूर्वक अध्ययन करना है और अपने को आंसर देने। अब देखो इसमें क्या कहा गया है कि ये ग्राफ दे रखा है, इसमें अपने को कॉलेज दे देख रखे ए बी सी ये दे रखे हैं, और इसमें दे रखी है अपने को संख्या जिसमें लड़के और लड़कियों की संख्या है, और अपने को खाली वाले बॉक्स को तो दिखाया गया है लड़कों से, और जो अपने को क्रॉस हो रखा है वो दर्शा रही है किसको, लड़कियों को। उसने कहा, क्या कहा है अपने को, कॉलेज ए तथा कॉलेज सी में कुल विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात क्या है। अब देखो कॉलेज ए में चलते हैं अपन, कॉलेज ए में खाली वाला बॉक्स किसका, लड़कों का, तो लड़के हो गए मेरे साहब कितने, 5500। और विद्यार्थियों की बात कही है तो विद्यार्थियों में कौन कौन आएँगे, लड़का प्लस लड़की। अब देखो 5500 तो लड़के, लड़कियाँ कितनी आ गई 2500, तो लड़कियाँ आ गई साहब मेरी 2500, तो ये कितनी हो गई मेरी टोटल 8000। ऐसे ही चलते हैं अपन कक्षा सी में। अब देखो कक्षा सी में क्या है, कक्षा सी में लड़के कितने हैं मेरे 4500 और लड़कियाँ कितनी है 3500, तो ये देखो ये टोटल कितने हो गए 8000। तो देखो कॉलेज ए में भी 8000 और कॉलेज सी में भी। अब पूछा है अपने को अनुपात, दोनों आपस में कैंसिल आउट, तो एक अनुपात एक ही मेरा क्या होगा आंसर। तो इसमें ऑप्शन देखो, ऑप्शन नंबर सी, यही इसका क्या था आंसर था। ऑप्शन नंबर सी क्या था इसका आंसर, एक अनुपात एक। अब देखो चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, देखो ये रीजनिंग का बहुत ही सिंपल। इसमें क्या कहा गया है, अपने को दर्पण प्रतिबिंब पूछा है। देखो दर्पण प्रतिबिंब क्या हो गया, अगर देखो अगर अपन शीशे को इधर की साइड रखते हैं तो इसका प्रतिबिंब बनेगा दाईं तरफ, और अगर अपन इमेज को इधर रखेंगे तो अपना प्रतिबिंब बनेगा इधर की तरफ। आपको कुछ नहीं करना है, देखो सी बिल्कुल ये बॉक्स आकृति को जस्ट अब जस्ट अपोजिट इसके, इसको बना लो त्रिभुज। देखो प्रतिबिंब में क्या होता है, जब अपन किसी भी चित्र का प्रतिबिंब बनाते हैं तो अगर अपन मिरर में देखेंगे उसको तो दाईं चीज तो कहां दिखाई देगी, बाईं ओर, और बाईं चीज कहां पे दिखाई देगी, दाईं ओर। अब देखो ये कहां पे था, अपने लेफ्ट, लेफ्ट हैंड में, तो ये कहां दिखाएगा, राइट हैंड में। तो देखो ये तो बन गया यहाँ पे, ये मेरा इधर था तो ये देखो ये तो इधर दिखाई देगा और ये दिखाई देगा इधर, और देखो ये बिंदु इधर था तो ये बिंदु कहां गया ये। अब देखो कौन सा ऑप्शन, बिल्कुल ये देखो भरा हुआ मेरा, तो देखो same option, option number B, बिल्कुल सिंपल।
अब देखो सेम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55, बुकलेट में एज इट इज, इसके डाटा भी चेंज नहीं है, सीधा बुकलेट से एज इट इज क्वेश्चन आया है। क्या कहा है इसने, कप्तान और सैनिकों की 1200 व्यक्तियों का एक समूह है, ट्रेन में यात्रा कर रहा है, तो अपने को टोटल कितने दे रखे हैं, टोटल अपने को दे रखे थे 1200 लोग। 1200 लोग थे, एक सफर में यात्रा कर रहे थे, उसमें क्या कहा, कौन कौन थे, कप्तान और सैनिक। अब उसमें क्या कहा है, यहां प्रत्येक सैनिकों पर एक कप्तान है। तो देखो जहां अपन 15 लोग जा रहे हैं तो 15 लोगों को कमांड करने के लिए या फिर उनको हैंडल करने के लिए एक व्यक्ति नियुक्त किया गया था, क्योंकि अपन कहीं यात्रा करते हैं तो हमें असुविधा का डर रहता है, तो उसके पीछे कोई अपना संरक्षक जाता है। उसी तरह से यहां एक कौन गया था, कप्तान, उनके ऊपर संरक्षक। तो देखो 15 तो स्टूडेंट थे और उन पर एक व्यक्ति और था, तो 15 और एक कितने हो गए, 16 लोग हो गए। तो एक ग्रुप में कितने लोग आ गए, 16 लोग। तो वो कह रहा है कप्तानों की संख्या निकालो। भाई 16 टोटल थे, टोटल विद्यार्थी कितने, 1200, 1200 पे एक ज-, तो 1200 में भाग दे दो कितने का, 16 का। तो कितने कप्तान गए थे, 75 कप्तान इस पे नियुक्त किए गए थे। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है अपना आंसर है। अब देखो क्वेश्चन नंबर अगला, बहुत ही आसान और सरल क्वेश्चन थे। हाँ देखो क्वेश्चन नंबर 69, ये भी बुकलेट से हुआ हो, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है, आप इन क्वेश्चनों को देखना, लाभ हानि की बुकलेट में सीधा मिलेगा, डाटा भी चेंज नहीं है एक प्रकार का, ना इसमें ये विक्रय मूल्य से सेम कोई चेंज है, ना इसकी लाभ हानि चेंज है। अब देखो सीधा इसने क्या कहा है, एक आदमी ने दो मेज 720 रुपए में बेची, एक पर उसे 20% का लाभ और दूसरी पे 20% की हानि हुई, तो बताओ पूरे सौदे में कितने ही लाभ और कितना हानि हुआ। देखो मैं ब-, हमने क्लास में बार-बार बताते हैं कि अगर आपको ऐसा सवाल लगे तो देखो इसने क्या कहा था, 720 रुपए में प्रत्येक बेची, तो दो कितने में बेची, तो देखो 720 का मैं दो से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आएगा मेरा 1440 रुपए। ये क्या आ गया, टोटल विक्रय मूल्य आ गया। अब देखो क्या कहा गया है, एक पे 20% लाभ था विक्रय मूल्य में, तो देखो 120 पे कितने की गई थी वो, 720 में, तो क्रय मूल्य कितना आ गया, एक बराबर कितना आ गया 720 बटे में 120, और 100 बराबर कितना हो गया, तो देखो 720 बटे में 120 मल्टीप्लाई में 100, तो पहली का तो क्रय मूल्य कितना था 600, अगर मैं 600 को 20% लाभ पर बेचूंगा तो मेरे को कितना मिलेगा, 720 रुपए मिलेगा। ऐसे ही उसने दूसरे पे क्या कहा, 20% की हानि हुई, तो 20% मतलब 80 बराबर कितना दे रखा है अपने को, 720 दे रखा है, तो इसका क्रय मूल्य कितना आ गया 900। अब देखो एक का 900 और दूसरी का 600, तो टोटल कितने हो गए 1500 रुपए।
ये मेरा पंद्रह सौ क्रय मूल्य और मैंने विक्रय मूल्य कितने में की, चौदह सौ चालीस रुपए में। अब देखो यहां कहिए कुल कितनी हानि हुई, तो देखो ज्यादा में खरीद रहे हैं कम में बेच रहे हैं तो हानि। तो देखो पंद्रह सौ की चीज चौदह सौ चालीस में गई तो कितने रुपए की हानि, साठ रुपए की हानि। ऑप्शन नंबर सी यही अपना आंसर था। अब देखो क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर क्या कह रहा है, ये कह रहा है एक समबाहु त्रिभुज की भुजा और ऊंचाई का अनुपात क्या होता है। पांच मिनट। अब देखो समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज की बात करें तो उसमें सारी भुजाएं समान और समबाहु त्रिभुज में साठ डिग्री का कोण। अब देखो समबाहु त्रिभुज, अब उसमें क्या कह रहा है, समबाहु त्रिभुज की भुजा और ऊंचाई। तो मैंने भुजा मान ली, देखो ये भुजा ए, ये भुजा ए, ये तीनों भुजाएं ए। ऊंचाई की बात कर रहे हैं तो इस पे से डाल दो सीधा लंब, तो ये मैंने ए बी और सी, ये मैंने लंब डाल दिया। अब देखो भुजा और ऊंचाई की बात कर रहा है तो मेरे पास देखो भुजा का मान तो है लेकिन ऊंचाई नहीं है। अब भुजा का मान है और ऊंचाई नहीं, तो देखो ये पूरी ए, तो ये जब मैंने कर दिया तो ये कितनी हो गई, ए बाई टू और ए बाई टू, ठीक है ना। अब देखो ये ए बाई टू, ये भुजा ए, अब अपने को इन दोनों का अपने को ये चाहिए, तो देखो अपने पास कर्ण है आधार नहीं है, तो देखो यहां अपन सीधा निकालेंगे तो ये होगी अंडर रूट तीन ए बटे में चार, ठीक है ना। अब देखो इसी का अनुपात पूछा है, इसका अनुपात और भुजा के साथ, तो देखो अंडर रूट तीन ए बटे में चार, ये पूरे पर रूट है और अनुपात ए, ठीक है ना। इधर से अपन वर्गमूल हटाएंगे तो ए स्क्वायर, ए से कट गया ए, तो तीन बटे में चार, इसको अंडर रूट तीन यहां से लूंगा तो मैं कितना हो जाएगा दो और ए, तो भुजा का अनुपात कितना आ जाएगा अंडर रूट तीन अनुपात दो, ठीक है ना। तो ये अपना ऑप्शन नंबर ए, ये इसका क्या है, सीधा आंसर है। अब देखो क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर, ये कह रहा है दो लंबवृत्तीय बेलनों की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन। तो देखो आर वन अनुपात कितना दे रखा है दो, और are to का मान कितना दे रखा है तीन दे रखा है। आर वन का मान दो और are to का मान कितना दे रखा है तीन। और ऐसे ही ऊंचाइयों का अनुपात, दो ऊंचाई है, तो देखो एच वन का अनुपात पांच और एच टू का अनुपात दे रखा है चार। और अपने से पूछा है दोनों बेलनों के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का अनुपात और आयतनों का अनुपात क्रम से क्या है। अब देखो बेलन के वक्र पृष्ठ की बात करता हूं तो बेलन का वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच। अब देखो दो एच है और दो है तो आर वन और एच वन अनुपात टू पाई are to और एच टू। तो ये देखो ये दोनों कैंसिल आउट, आर वन का मान कितना दो और एच वन का मान कितना पांच, और are to का मान कितना? तीन, और एच टू का मान कितना आ गया? चार। देखो कुछ कैंसिल, दो से ये कैंसिल आउट, तो ये अनुपात आ गया पांच अनुपात छह। तो ये किसका अनुपात आ गया? पहले ये वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का आ गया। तो देखो पांच अनुपात छह कहां आ रहा है, सीधा देखो यही मिल रहा है, तो अपना आंसर क्या होगा, ये पांच अनुपात छह है, तो, तो पांच अनुपात छह आ गया। पहले यही देखो अपने को आगे करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि अपने पहले ही मिल गया। अब बाकी मैं आपके उसके लिए करा देता हूं। तो देखो अब अपने आयतन की पूछा तो बेलन का आयतन कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच। तो देखो pi r square H one ये और pi r square H two, pi से पाई कैंसिल, आर वन का स्क्वायर कितना चार, एच वन मेरा कितना पांच और are to का मान कितना नौ, भाई स्क्वायर कर दिया, और एच टू मेरी कितनी चार। देखो चार से छह तो कितना आ गया पांच अनुपात नौ, और यही अपने को दे रखा है पांच अनुपात नौ। चलें भैया आगे, देखो क्वेश्चन नंबर नाइनटी बहुत ही सिंपल। ये आपको त्रिकोणमिति में एक सर्वसमका होती है जिसको बोलते हैं अपन सर्वसमकाएं। जैसे देखो उसका फॉर्मूला होता है कॉस एक स्क्वायर थीटा माइनस में कॉट स्क्वायर थीटा बराबर एक होता है। लेकिन इसमें क्या कह दिया, पहले कॉट दे दिया बाद में कॉस दे दिया, तो माइनस कॉमन ले लेंगे अपन इसमें से। तो माइनस कॉमन लेंगे तो देखो ये तो हो जाएगा प्लस का, ये हो जाएगा माइनस का। तो देखो कॉट स्क्वायर थीटा माइनस में कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर कितना, देखो माइनस लिया था तो इधर माइनस एक, तो माइनस एक देखो कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी, और यही अपना क्या है आंसर है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 91, ये किसका है, वर्गमूल का, वो सॉरी घनमूल, वर्गमूल घनमूल से घनमूल पूछा है तीन तीन के जोड़े, तो देखो एक दो, दो जोड़े बन गए इसमें घनमूल में। अब देखो एक जीरो का तो घनमूल ये जीरो, पांच सौ बारह किसका क्यूब होता है, आठ का, आठ इंटू आठ चौसठ, चौसठ इंटू आठ पांच सौ बारह, तो पांच सौ बारह का देखो घनमूल निकालेंगे तो ये, तो इसका कितना आएगा आठ। देखो ऑप्शन नंबर सी अस्सी, इसका क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा। देखो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा, सिर्फ ये कह रहा है x बराबर एक बट प्लस एक रूट दो, तो अपने को x square plus two x plus तीन का मान निकालना था। तो ये x की वैल्यू अपने को दे रखी है और x की वैल्यू देने के बाद अपने को यहां से x square plus two x plus तीन का मान निकालना था। तो देखो सबसे पहले x, x बराबर दे रखा है एक बटे में एक प्लस में रूट दो, ठीक है। अब देखो अब अपन इसका परमेकरण कर दो, x का मान चाहिए यहां रखेंगे, थोड़ी कैलकुलेशन लंबी, तो देखो इसको मैं लिख सकता हूं एक बटे में अंडर रूट दो प्लस वन, कोई दिक्कत। अब परमेकरण करेंगे तो ऊपर नीचे इसके विपरीत साइन का गुणा, तो ये कितना हो गया अंडर रूट, देखो ये हो गया ए प्लस बी और ये हो गया ए माइनस बी, तो ये हो गया ए स्क्वायर माइनस में कितना बी स्क्वायर, ठीक है ना। अब देखो तो ये दो का स्क्वायर कितना दो और एक का एक, तो बचे कितना नीचे एक, तो सीधा कितना बचेगा एक्स का मान अंडर रूट दो माइनस एक। अब ये मान इसमें रख दो, तो देखो एक्स स्क्वायर में अंडर रूट दो माइनस एक का होल स्क्वायर प्लस दो, दो अंडर रूट दो माइनस का एक और प्लस में कितना आ गया तीन। अब इसको हल कर दो, ए माइनस बी का whole square A square plus B square minus का टू ए बी, तो देखो ये दो का स्क्वायर ए स्क्वायर दो प्लस बी स्क्वायर एक माइनस के टू रूट टू। अब इसका अंदर गुण करो, ये हो गया टू रूट टू माइनस का दो और प्लस का तीन। देखो माइनस प्लस कैंसिल आउट, दो और एक तीन, माइनस के दो और प्लस का तीन, तो देखो तीन तीन प्लस छह के दो माइनस का, तो कितना आ गया चार। ऑप्शन नंबर बी, यही अपना क्या है आंसर है। अब देखो बहुत ही सिंपल, ये आपके ज्यामिति से अपने को तीन त्रिभुजों का मान दे रखा है। अब देखो ये अनुपात समानुपात से, तो दो अंडर रूट ए बराबर तीन अंडर रूट तीन बी बराबर छह कोण सी। अब देखो कोणों का मान दे रखा है किसमें बराबर में, अब यहां से अपने को अनुपात निकालना है ए अनुपात बी अनुपात सी। अब देखो वही अनुपात समानुपात के कॉन्सेप्ट से तीन मान बराबर में दे रखे हो, आपस में अपने को मान निकालना है, इसको छुपाओ, ए का मान निकालना है कर दो इनको दोगुना, छह तीय अट्ठारह, बी को छुपाएंगे छह दूनी बारह और सी को छुपाएंगे तो ये कितना आ गया तीन दूनी छह। अब देखो छह, छह एकन छह, छह दूनी बारह और छह तीन अठारह, तो देखो तीनों कोणों का मान आ गया तीन अनुपात दो अनुपात एक। अब देखो कोणों के टोटल कोण कितने होते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, ये कितना दे रखा तीन और दो पांच और एक छह, छह बराबर 180 के, तो एक बराबर कितने के तीस के। अपने से किसका मान पूछा है तीनों कोणों का, तो अनुपात कितना था तीन अनुपात दो अनुपात एक, तो देखो ये तो हो गया तीस डिग्री, ये हो गया साठ डिग्री और ये हो गया नब्बे डिग्री। देखो ऑप्शन नब्बे साठ तीस, ऑप्शन नंबर ए, यही अपना क्या है आंसर है। अब देखो छोटा सा लॉजिक, ये घन घनाभ, इसमें क्या कहा है पांच सेमी भुजा के दो घनों को जोड़ के एक घनाभ बनाया जाता है, तो बताओ इस प्रकार घनाभ की लंबाई क्या है। अब देखो घन, घन की बात करें तो दो घने, इन दो घनों को जोड़ के अपने को एक घनाभ बनाना है। तो देखो ये बन गई घन की आकृति, उसने क्या कहा है दो घन जोड़ने, तो यही जोड़ो, देखो एक ये जोड़ दिया मैंने साहब, यहाँ जोड़ दिया। अब देखो इसको इस वाली इस वाली भुजा को लो, इस वाली भुजा को लेके अपन ने यहाँ ले लिया, इसको इससे मिला दिया, और देखो कोई सा और मिल रहा है, ये यहाँ मिल जाएगी अपनी, और ये यहाँ मिल गई, मिल गई साहब, दो घन बन गए। इनकी देखो लंबाई कितनी दे रखी, पाँच, ये पाँच, ये पाँच। अब लंबाई की बात कर रहा है तो ये भी पाँच, दोनों को मिला दो, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी पूछी थी अपने से, तो पाँच और पाँच मिलके कितनी हो गई, दस। अगर अपन को इसके घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल पूछता तो देखो दो लंबाई गुणे में चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणे में ऊंचाई प्लस ऊंचाई गुणे में लंबाई। यहाँ पे अब, अब देखो केवल इसकी लंबाई बढ़ी है, देखो लंबाई तो कितनी हो गई, एल का मान दस, एच मेरी कितनी रहेगी पाँच, और चौड़ाई भी मेरी पाँच, तो बी का मान भी कितना पाँच, और यहाँ से अपन इसका क्या निकाल देंगे, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। लेकिन अपने से केवल लंबाई पूछिए तो लंबाई कितनी हो जाएगी दस। बाकी सारे क्वेश्चन हो गए अपने, अभी देखते हैं कोई रह गया हो तो। हाँ, एक क्वेश्चन नंबर एट्टी रह गया, क्वेश्चन नंबर एट्टी सिंपल था, एक औसत का क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर एट्टी बहुत सिंपल, बुकलेट में एज इट इज है। मैं कह रहा हूँ एक भी क्वेश्चन अपनी बुकलेट से बाहर नहीं है, बस आपने उस बुकलेट को कितनी बार निकाला है वो आप पे डिपेंड करता है। देखो क्वेश्चन नंबर एटी कह रहा है कि यदि एम संख्याओं का औसत एन स्क्वायर है, इसी तरह एन संख्याओं का औसत एम स्क्वायर है, तो बताओ एम प्लस एन का औसत। तो देखो एम संख्याओं का कितना दे रखा है, एन स्क्वायर, तो टोटल इसका योग निकालेंगे तो कितना हो गया, एम एन स्क्वायर। ऐसे ही एन संख्याओं का कितना दे रखा है, एन संख्याओं का दे रखा है एम स्क्वायर, यहाँ से टोटल निकालेंगे तो कितना हो गया एम। तो देखो औसत की बात की है, राशियों का योग बटे में राशियों की संख्या, तो देखो टोटल योग एम एन स्क्वायर और एन एम स्क्वायर, तो देखो N M square plus N M square upon में एम प्लस में एन, यहाँ से देखो कॉमन कितना आ रहा है एम एन, तो ये कितना हो गया एम प्लस में एन और बटे में एम प्लस में एन, ये कैंसिल आउट, तो इसका औसत कितना आ गया एम एन, और एम एन कहा था ऑप्शन नंबर बी में। अब देखो कोई क्वेश्चन रह गया हो तो, बाकी सारे अपने क्वेश्चन देखो पढ़े हुए कोई चीज वो मेहनत व्यर्थ नहीं जाती। अब देखो एक क्वेश्चन रह गया 86, रीजनिंग का था, बहुत ही सिंपल।
देखो क्वेश्चन नंबर 86 क्या कह रहा है कि 19 लड़कों की एक पंक्ति थी, उसमें महेश बाईं ओर से बारहवां और सुरेश दाईं ओर से बारहवां है, तो बताओ दोनों के मध्य में कितने। देखो यहां से अपन बात करें, टोटल लेंथ में कितने स्टूडेंट बैठे थे, 19 थे साहब। टोटल यहां से लेके यहां तक कितने बैठे थे, 19 बैठे थे। उसमें क्या कहा है, महेश बाईं ओर से, तो बाईं ओर ये हो गई मेरी, तो देखो ये हो गया बायां और ये होता है अपना दायां। अब देखो इधर से वो कितने पे है, बारहवें पे। देखो एक मैंने यहां मान लिया एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो यहां कौन सा नंबर दे दिया मैंने, बारहवां। तो ये हो गया तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह और ये हो गया उन्नीसवां। अब वो कह रहा है सुरेश दाएं से बारह, इधर से बारह काउंट करो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो देखो यहां क्या हो गया बारहवां। अब वो क्या कह रहा है, इन दोनों के मध्य, तो देखो इन दोनों के मध्य कितने बैठे, तीन। देखो ऑप्शन नंबर ए, और यही अपना क्या है, आंसर है। तो बाकी देखो अपने सारे क्वेश्चन कवर हो चुके हैं, कोई और रह गया तो एक बार और नजर मार लेते हैं सवालों की तरफ, फिर मैं बाद में आपके सामने आमंत्रित करूंगा अपने जीके के बादशाह पवन सर हमारे, जो कि आपके सारे क्वेश्चन उनके पढ़ाए हुए नोट से आए हैं, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं है। बाकी अपने सारे क्वेश्चन देखो, एक english का क्वेश्चन रह गया था अपना 59, क्वेश्चन नंबर 59 english का एक क्वेश्चन रह गया था। अभी थोड़ी इंफॉर्मेशन आई है english वाले सर की तरफ से कि एक क्वेश्चन उनका 59 रह गया है सर। देखो उसका आंसर बता देता हूं, बहुत ईजी। ये कह रहा है she teaches the science of the life of plant. तो देखो ये क्या कहलाता है, अब अपने को वन वर्ड में आंसर देना है। देखो वन वर्ड में बहुत, बहुत ही simple, the science of the life of plant, जो पो-, पेड़ पौधों की जो जिंदगी का जो वर्णन है या लाइफ है, उनका विवरण किसमें किया जाता है, साइंस की वो शाखा क्या कहलाती है जिसमें अपने पादपों का अध्ययन किया जाता है, तो वो क्या कहलाती है, बॉटनी। बॉटनी में क्या होता है, पेड़ पौधों का अध्ययन किया जाता है। अब देखो मैं आपके सामने आ रहे हैं अपने पवन सर, जो सारे जीके के क्वेश्चन आपको चुटकियों में सॉल्व कराएंगे। आमंत्रित करूंगा पवन सर को।
बहुत बहुत धन्यवाद आलोक शर्मा साहब। और जैसा कि आप जानते हैं कि जो क्वेश्चंस अभी आ रहे हैं और आज का जो प्रश्न पत्र जो था वो बाकी प्रश्न पत्रों से थोड़ा सा मतलब इधर उधर से कुछ, आ, कुछ साइड से ज़्यादा पूछा गया था और ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट भी थे। वो देखा जा रहा है कि राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड जो है उनके क्वेश्चंस में वेरिएशन खूब हो रहे हैं या वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा है। <clears throat> तो यानी कि आपको ऐसा नहीं है कि पहले की जो तैयारी चल रही थी कि सीमित अध्ययन करना है, आपके कुछ ऐसे परिपक्व या कुछ ऐसे नोट्स मिल जाए जो उन्हीं के आधार पर हम अध्ययन कर लें, अब ऐसा नहीं है। आपको लगभग लगभग डिटेल में आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी उनका आंसर देख पाएंगे। ठीक है, तो जैसा कि पहला जो क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य का कितना भाग मरुस्थलीय क्षेत्र है। ठीक है, जैसे कि आप जानते हैं कि राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है, लगभग क्षेत्रफल में से 61% जो है वो मरुस्थलीय क्षेत्र आता है। तो लगभग यहाँ देखिएगा आधा नहीं है, आधे से अधिक है। एक तिहाई कितना होता है, लगभग 33% है। क्या दिख रहा है, क्या टोटल आपका एरिया है उस एरिया में 61% आ रहा है मरुस्थलीय क्षेत्र। क्या एक चौथाई एक का एक चौथाई कितना होता है, 25% आता है। दो तिहाई कितना होता है, लगभग 66% होता है। तो 66% और 61% लगभग आपस में मैच कर रहा है। तो ये लॉजिक लगाना है आपको, ऐसा नहीं कि सीधा रट्टा मार लिया और याद कर लिया। चीजें रटी हुई रटी हुई चीजें कभी याद याद नहीं रह पाती, आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पे ही चलना पड़ेगा। ठीक है, तो इसके बाद में <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव, नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव, और फाइव में देखिएगा, हाँ देखिए फाइव क्वेश्चन है, अरुण जो नदी है उस नदी पर, उस नदी पर, उस नदी पर कौन सी जल विद्युत परियोजना स्थापित है, कौन सी जल विद्युत परियोजना स्थापित है, वो है आपकी कौन सी, नेपाल पे, नेपाल पे। तो देखिएगा अरुण नदी, अरुण नदी जो है वो कोसी की सहायक नदी है, कोसी की सहायक नदी है। और ये कहां से निकलती है, कोसी नदी नेपाल से निकलती है, इसकी सहायक नदी है अरुण कोसी की। अब देखिएगा <clears throat> कोसी जो नदी है वो नदी आपके नेपाल से निकलती है, और जो अरुण नदी है वो अरुण नदी इसकी सहायक नदी है। कोसी नदी जो निकलती है नेपाल से वो सीधे कहाँ पे आती है, वो आपके आती है आपके बिहार में। और बिहार में ये जब आती है तो अपने रास्ते काफी ज्यादा चेंज करती है, और चेंज करने से क्या होता है, यहाँ पर बाढ़ आती है। ठीक है, इसलिए क्या कहते हैं इसको, बिहार में जब जान माल की हानि होती है तो उसको बिहार का क्या कहते हैं, शोक कहते हैं। किसको? बिहार का शोक कहते हैं। आगे देखिएगा कि इस नदी पर भारत सरकार ने क्या नेपाल के साथ में कोलैबोरेशन करके अरुण, अरुण जल विद्युत परियोजना हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बनाया है। भारत ने किसके साथ में बनाया है? नेपाल के साथ में, क्योंकि कोसी नदी को नियंत्रित किया जा सके। कोसी नदी को नियंत्रित करने के लिए उसके सहायक नदियों को भी क्या कर सकते हैं, नियंत्रित कर सकते हैं। मतलब कंट्रोल तभी हो पाएगा जब उनकी आपकी जो सहायक नदियाँ होगी उसको भी जब कंट्रोल किया जा सके, क्योंकि जब नदियाँ जो मुख्य नदियाँ होती है जो एनर्जी प्राप्त करती है वह अपनी सहायक नदियों से ही आपकी एनर्जी प्राप्त करती है, तब उस प्रकार से उसमें पानी का प्रवाह सर्वाधिक आता है। ठीक है, उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। नंबर सिक्स में दे रखा है वह विटामिन जो हार्मोन की तरह कार्य कर, करता है और कैल्शियम का अवशोषण बढ़ाता है। इसका आंसर है vitamin B one, vitamin B one इसका आंसर है, डी इसका आंसर है इसका सिक्स का। इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है टेंथ नंबर, और टेंथ नंबर में क्या क्वेश्चन है कि बी रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति जिन रुधिर वर्गों के व्यक्तित्व व्यक्तियों को रक्तदान कर सकता है वह है, देखिएगा कौन कर सकता है, ए व ए बी रुधिर वाले वर्गों वाले क्या कर सकते हैं, इनको रक्तदान कर सकते हैं। तो टेंथ का क्या हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा। फिर इसके बाद देखिएगा ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में देखिएगा विषम युग्मी संतान तथा उसके समयुग्मी या युग्म की जनक के मध्य संकरण को कहते हैं परीक्षण संकरण कहते हैं। ठीक है, ट्वेल्थ का इसका आंसर डी है। ट्वेल्थ के बाद में जो क्वेश्चन आएगा ये आएगा थर्टीन। थर्टीन क्या कह रहा है, थानटवेट के वर्गीकरण के वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जैसलमेर की जलवायु को प्रस्तुत करता है? आप सभी को मालूम है केवल जैसलमेर को, केवल जैसलमेर के लिए क्या है ये आपका ई ए डी आपका क्या नाम है, थानवाट के अनुसार, थानवेट के अनुसार ये आपका वर्गीकरण किया गया है। थर्टीन के बाद में देखिएगा फोर्टीन, फोर्टीन में क्या बता रखा है, कि <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान के मुख्यमंत्री का पद, मुख्यमंत्री का पद नहीं है? ठीक है, राजस्थान के मुख्यमंत्री का पद नहीं है। तो आप देखिएगा राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। आपको पता है एनडीसी में क्या आती है? एनडीसी में योजना आयोग के तमाम सदस्य आते हैं, ठीक है, और क्या आता है, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री आते हैं। तो इसका मतलब इसमें मुख्यमंत्री एक सदस्य के रूप में है। मुख्यमंत्री के सलाहकार समिति का अध्यक्ष, तो सलाहकार समिति का जो अध्यक्ष होगा वो मुख्यमंत्री ही होगा, सीधी सी बात है, ठीक है। मुख्यमंत्री सलाह आएगी तो मुख्यमंत्री इसमें अध्यक्ष नहीं होगा तो कौन होगा? मुख्यमंत्री इसमें शामिल होगा ही। फिर आता है अंतरराज्य परिषद का सदस्य। अंतरराज्य जो स्टेट बोर्ड आपकी बॉडी बनती है, इंट्रा स्टेट आपकी काउंसिल बनती है, उसमें भी आपके कहना सभी राज्यों के मध्य जो परस्पर मीटिंग्स होती है तो उसके मध्य भी मुख्यमंत्री बैठता है, तो मुख्यमंत्री इसमें भी शामिल होगा। वहीं आगे देखिएगा राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग। अब राजस्थान मानवाधिकार आयोग के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट के जो रिटायर्ड जज होते हैं, यानी कि देखिएगा राज, राज्य मानवाधिकार आयोग का प्रश्न और आपके मुख्यमंत्री को दोनों को लिंक करके पूछ रहा है, यानी कि आपको पता होना चाहिए। कल, कल भी क्वेश्चन आए थे, राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रश्न आए थे, तो मानवाधिकार जो आयोग है उसका प्रश्न बन गया एक तरह से, और इसका भी प्रश्न बन गया मुख्यमंत्री का। तो इसका मतलब कि ये कौन बनते हैं इसके? सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज बनते हैं। और सदस्य कौन होते हैं? कितने सदस्य होते हैं? कुल टोटल तीन होते हैं राज्य मानवाधिकार में, और इसमें एक अध्यक्ष होता है और दो सदस्य होते हैं। और दो कौन होते हैं? जो आपके हाई कोर्ट या आपके क्या नाम है सेशन कोर्ट में जो आपके जज होते हैं वो भी इसके अंदर कार्यरत होते हैं और या सेवानिवृत्त होते हैं वो बन सकते हैं। हाँ, आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह के बाद आएगा सब सेवनटीन। सेवनटीन में देखिएगा राज्य के कौन से जिले अंतरराष्ट्रीय सीमा पर दक्षिण से उत्तर की ओर, देखिएगा दक्षिण से उत्तर की ओर क्या कर रही है, दक्षिण से उत्तर की ओर, ये दक्षिण से उत्तर क्यों कर रही है? तो देखिएगा राजस्थान का अगर मैप देखें तो राजस्थान के मैप के अंदर देखिएगा यहां पर जो आता है, यहां पर बाड़मेर आता है, बाड़मेर के बाद में क्या आता है, जैसलमेर आता है, क्या आता है, जैसलमेर आता है। जैसलमेर के बाद में कौन आता है, जैसलमेर के बाद में आएगा बीकानेर, और बीकानेर के बाद में क्या आएगा? बीकानेर के बाद में क्या आएगा? ठीक है, गंगानगर। तो इसका मतलब है जैसलमेर, सॉरी बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर और गंगानगर। तो देखिएगा गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर गलत हो गया, गंगानगर, गंगानगर आ रहा है, बीकानेर आ रहा है। <clears throat> क्या इसका सही है क्या ये वाला? क्या गंगानगर आ रहा है क्या? दक्षिण से, दक्षिण कौन सा आ रहा है बताइए, दक्षिण कौन सा आ रहा है? दक्षिण आ रहा है बाड़मेर, फिर जैसलमेर, बीकानेर, फिर ऊपर उत्तर की ओर गंगानगर। इसका आंसर आ जाएगा ए। ठीक है, तो 17 का क्या हो गया? ए आंसर हो गया। ठीक है, तो ये देखिए बाड़मेर उत्तर की तरफ आ रहा है क्या? नहीं आ रहा। गंगानगर आ रहा है, ये भी आ रहा है, ये नहीं आ रहा, ये तो यही गलत हो रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब दक्षिण से बाड़मेर आ रहा है, यहाँ बाड़मेर नहीं आ रहा, ये भी नहीं आ रहा, ये भी नहीं आ रहा, कौन सा आ रहा है? दक्षिण में सबसे पहला कौन सा आता है? बाड़मेर आता है। तो देखते ही क्वेश्चन है ये ठीक हो रहा है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है 19, 19 देखिएगा, डिलीट होने के बाद में विंडोज में फाइलें कहां जाती है? आप देखिएगा कोई भी ऑप्शन है डिलीट होने के बाद में विंडोज, जो भी आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं उस ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर कोई भी चीज आप फाइल डिलीट करते हैं, डिलीट के बाद में सीधी कहां जाती है? रिसाइकल बिन में जाती है। आपने देखा होगा किस प्रकार इस प्रकार सिंबल होता है जिसमें ये वाले, और इसके अंदर सारी आपकी फाइलें जल जाती है वापिस। इसे हम क्या कहते हैं? रिसाइकल बिन कहते हैं। ये सारी फाइलें वापस से रिस्टोर हो सकती है कुछ समय तक कि नहीं, आपके आप इसमें डाल सकते हो 15 दिन के बाद में, 30 दिन के बाद में या 3 महीने के बाद में फाइलें अपने आप डिलीट हो जाएगी। कुछ इस प्रकार का प्रावधान रहता है, उसके बाद डिलीट हो जाती है। तो यानी कि कोई फाइल डिलीट हो चुकी है, उस डिलीट को वापस लाने के लिए काम भी रिसाइकल बिन में जाके आप फाइलों को वापस ले सकते हो। ठीक है, इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है वो बीसवां है। बीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? वागड़ी बोली राजस्थान के किस क्षेत्र में बोली जाती है? एक होती बागड़ी, एक होती है बागड़ी भाषा, एक होती है वागड़ी भाषा। देखिए बागड़ी भाषा जो बोली जाती है राजस्थान का जो उत्तरी इलाका होता है गंगानगर, राजस्थान का जो उत्तरी इलाका गंगानगर, आपका हनुमानगढ़, जो आपका हरियाणा से लगता हुआ सीमा और पंजाब, हरियाणा से और पंजाब से लगता हुआ सीमा है, वहां पे वो भाषा बोली जाती है वागड़ी। और वहीं गुजरात और मालवा से, वहीं गुजरात और मालवा से खासकर कौन सा जो ये तो देखो, ये तो हो गया मालवा क्षेत्र, यानी कि जो आपके मध्य प्रदेश से लग रहा है, और इधर नीचे लग रहा है कौन सा, गुजरात से लग रहा है, तो डूंगरपुर बांसवाड़ा, डूंगरपुर बांसवाड़ा कौन सा क्षेत्र है, वागड़ क्षेत्र है। तो वागड़ क्षेत्र में डूंगरपुर बांसवाड़ा, कोई बार क्वेश्चन आ क्या आ रहा है, वागड़ क्षेत्र में बोली जाने वाली कौन सी, कहां पर है, तो वह है बांसवाड़ा व डूंगरपुर। अब इनकी लोकेशन देख लो, क्या लोकेशन आ रही राजस्थान के, तो राजस्थान के दक्षिण पूर्व में आ रही क्या, बिल्कुल आ रही है। तो यह राजस्थान का दक्षिण पूर्वी इलाका है आपका आता है, ठीक है, इस वाले इलाके में। तो इसका मतलब हुआ कि आपका दक्षिण पूर्वी इसका आंसर हो जाता है। इसके बाद देखिएगा, इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है वो ट्वेंटी वन, इक्कीसवां, इक्कीसवां क्या कह रहा है, भारत के, भारत में एक बायो पेटेंट कितने वर्ष तक वैध रहता है? यानी जो बायो पेटेंट यानी कि आप कोई भी आप प्रोडक्ट का आविष्कार करते हैं, किसी मेडिकल दवाई का निर्माण करते हैं और उस मेडिकल दवाई को आप क्या कर सकते हैं, प्रिजर्व करना चाहते हैं कि ये जो मैं जिस तरीके से मैंने इस चीज को बनाया है और वो प्रिजर्व रहे, वो दूसरा कोई बना नहीं पाए, क्योंकि इतना मेहनत की होती है, इतना रिसर्च किया गया होता है, इतना पैसा और समय लगाया होता है कि वो चाहता है कि उस पर जो भी, अ, कार्य हो वो 20 साल या 15 साल तक मैं कार्य कर सकूं और उसका जो मुनाफा है वो मैं ग्रहण कर सकूं, क्योंकि कोई भी कंपनी या कोई भी व्यक्ति चाहेगा वो पेटेंट करा के वो मुनाफा कमाना, यानी कि उसकी, अ, जो संस्था है, कोई व्यक्ति है जिसने पेटेंट करवाया है, वो पेटेंट कराने पर कोई अन्य व्यक्ति उस चीज को दूसरी चीज मतलब जो वो आप, आपकी केमिकल प्रोडक्ट है या कोई बायो प्रोडक्ट है उसको दोबारा से निर्माण नहीं कर सकता, उसको परमिशन लेनी ही पड़ेगी उस व्यक्ति को, ठीक है, जिस व्यक्ति से वो चाहता है कि वो चीजें वो बनाना चाहे, ठीक है। अब बायो पेटेंट जब खत्म हो जाता है, आपको पता है कि आप देखो जेनरिक दवाइयां होती हैं, कौन सी होती है, जेनरिक दवाइयां होती हैं। जेनरिक दवाएं क्या होती है, जिन पर पेटेंट खत्म हो चुका है, जैसे पैरासिटामोल है, ठीक है, तो यानी कि वो उसमें जो साल्ट होता है जिसने पैरासिटामोल का निर्माण किया था उसे 20 साल तक रखा था, 15 साल तक रखा था, उसके बाद में वह दवाइयां क्या हो जाती है, जेनरिक हो जाती है। अब कोई भी उसको बना सकता है। पहले क्या परमिशन लेनी पड़ती थी, और परमिशन लेने के साथ साथ में होता क्या था कि जो भी वो दवाई बनाएगा, दवाई बनाएगा, उसका एक स्टॉक या उसका एक मार्जिन जो पैसा होता था, उसको पैसा उसके क्या नाम है पेटेंट कर्ता के पास में जाएगा ही जाएगा। तो भारत में एक बायो पेटेंट के लिए कितना वर्ष है, बहत्तर, सॉरी बीस वर्ष है। उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर, उन्नीस सौ बहत्तर में आपका पेटेंट लॉ आया था हिंदुस्तान में, और 2005 में संशोधन हुआ था। लेकिन इसका जो पेटेंट जो रूल है भारत के अंदर वो कितना वर्ष है? 20 वर्ष है। ठीक है, एक बायो पेटेंट क्या कितने वर्ष तक वैध रहता है। फिर आगे देखते हैं बाईसवां क्वेश्चन, और बाईसवां क्वेश्चन क्या दे रखा है? भक्ति, भक्ति संत रानाबाई का जन्म कहाँ हुआ? देखो रानाबाई का जन्म हुआ हरनावा, और हरनावा कहाँ पड़ता है? मारवाड़ में एक नागौर पड़ता है जिसका नाम है परबतसर, जिसका नाम क्या है? परबतसर है। और परबतसर के अंदर, <clears throat> परबतसर के अंदर इनका जन्म हुआ था। इसे रा-, मारवाड़ की क्या कहते हैं? इसे मारवाड़ की मीरा कहते हैं। ठीक है, और दूसरी राजस्थान की क्या कहते हैं इसको? राजस्थान की दूसरी मीरा कहते हैं। क्या कहते हैं? राजस्थान की दूसरी मीरा कहते हैं। ठीक है, तो आपकी रानाबाई कहां से आती है? राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र में परबतसर से आती है। परबतसर में एक गांव पड़ता है हरनावा, और ये हरनावा जो गांव है वो परबतसर नागौर के अंदर पड़ता है। परबतसर कहां पड़ता है? नागौर में पड़ता है। क्लियर है? ठीक है, आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है 25, 25 और 25 में देखिएगा कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, जो 18 दिसंबर 2022 की डेट के अनुसार कौन है? आपको पता है कौन है? राजीव कुमार है। कौन है? राजीव कुमार। राजीव कुमार की नियुक्ति हुई थी आपके 15 मार्च 2022 को। क्लियर है? यानी कि कहने का तात्पर्य है कि ये पेपर लमसम लमसम 18 दिसंबर को बना था, या एक डेट फिक्स मान ली कि यानी देखा जाए तो ये दिसंबर में पेपर जो सेट हुआ था, ये दिसंबर में पेपर सेट हुआ था, और सेट के अनुसार देखिए डेट डाल रखी है कि हो सकता है कि चेंज हो जाए, हो सकता है कि मृत्यु हो जाए, कुछ कह तो नहीं सकते, जनवरी चलेगी, यानी कि पेपर जो सेट हुआ था वो लगभग दिसंबर में सेट हुआ था। क्लियर है? तो 15 मार्च 2022, 15 मार्च 2022 को इनकी नियुक्ति हुई थी, राज्यपाल ने इनकी नियुक्ति की थी। क्लियर है? राजीव कुमार वर्तमान में क्या है? आपके भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। इसके बाद देखिएगा उनतीसवां प्रश्न, और उनतीसवां प्रश्न क्या कह रहा है कि राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना कब हुई थी? राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना कब हुई थी? तो आपको पता है 2000 मार्च 2005 में हुई थी, सॉरी 2001 में हुई थी, 2001 में हुई थी। कैसे? राजस्थान फाउंडेशन है क्या? भारत के तमाम जो लोग हैं वो विदेशों में जाके क्या करते हैं, काम धंधा करते हैं। उसी प्रकार राजस्थान के लोग भी क्या करते हैं विदेशों में, Canada, Europe, Africa, Latin America, Australia, है ना, या आपके यूएसए, यहाँ जाके काम करते हैं। और वो जो एनआरआई है वो राजस्थान से जुड़े रहे और उनका इन्वेस्टमेंट राजस्थान से बना रहे, इन्वेस्टमेंट भी आता रहे और साथ में उनका संबंध राजस्थान से बना रहे, उनकी रूट से जुड़े रहे। इसलिए राजस्थान वो पुराने जो एनआरआई लोग थे जो आपके विदेशों में रह रहे हैं, उन्होंने ये आपके राजस्थान फाउंडेशन का निर्माण किया है मार्च 2001 में। तो राजस्थान फाउंडेशन किससे संबंधित है? एनआरआई से संबंधित है, जो विदेशों में राजस्थान मूल के लोग निवास करते हैं या रहते हैं। क्लियर है? उनतीस के बाद में देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है वो आ रहा है आपका थर्टी टू, बत्तीसवां। और बत्तीसवां क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से शेखावटी में किस संगठन की स्थापना 1921 में असहयोग आंदोलन के प्रभाव में हुई थी? अब देखिएगा शेखावटी में आंदोलन 1921 में ही स्टार्ट हुआ था, यानी कि आपकी शेखावटी क्षेत्र के अंदर जो आंदोलन स्टार्ट होना स्टार्ट हुआ वो असहयोग आंदोलन के ही प्रारंभ से ही आपका क्या जागृति वाला कार्यक्रम स्टार्ट हुआ था। तो वहां पर 1921 में चिड़ावा सेवा समिति की स्थापना की हुई थी और वहीं से क्या इसके प्रभाव में आकर शेखावटी क्षेत्र में आपके क्या नाम राजनीतिक जागृति का कार्यक्रम प्रारंभ हुआ था, राजनीतिक जागृति आंदोलन स्टार्ट हुआ था। ठीक है, इसके बाद देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन 35 है, नेक्स्ट क्वेश्चन 35 है और 35 में देखिएगा एक दर्पण में किसी वस्तु एक्स का प्रतिबिंब उल्टा वह वस्तु से बड़ा बनाता है, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर अवतल दर्पण होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 37, 37 में देखिएगा लक्ष्य सेन, लक्ष्य सेन कादम्बी श्रीकांत निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? आपको पता है ये दोनों के दोनों किससे संबंधित है? बैडमिंटन संबंधित है। लक्ष्य सेन कहां से आते हैं? उत्तराखंड से आते हैं। कहां से आते हैं? उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में इनका जन्म हुआ था 2001 में, एक लगभग 21 साल के ही हैं, 21-22 साल के हैं। और कादम्बी श्रीकांत उनतीस साल के हैं, जो कहां पर है? आंध्र प्रदेश से आते हैं। कहां से आते हैं? आंध्र प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। क्लियर है? ये आंध्र प्रदेश से आते हैं। और उत्तराखंड जो है वो आपके कहां से आते हैं? लक्ष्य सेन उत्तराखंड से आते हैं। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके आ रहा है 38, 38 में देखिएगा कि निम्नलिखित निम्न दस्तकारों में से टेरिकोटा, टेराकोटा ऑफ मलोला या मोलेला के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था। मोहनलाल कुमार को यह पुरस्कार दिया गया था। मोलेला गांव कहां पर है? मोलेला गांव है राजसमंद में। मोलेला गांव कहां पर है? राजसमंद में है। और राजसमंद में कहां पर है? ये बनास नदी पर है। क्या है? बनास नदी पर है। तो राजसमंद में मोलेला गांव है जो किस नदी पर है? बनास नदी पर है। और वहां पर टेरिकोटा ऑफ मोलेला नाम के लिए क्या नाम है? वहां पर एक मिट्टी के कुछ आपके क्या नाम बनाए जाते हैं, आपके कुछ इंस्ट्रूमेंट, तो इसलिए पद्मश्री पुरस्कार किसको दिया गया था? आपके मोहनलाल कुमार को दिया गया था। आके देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है 39 कि सौर मंडल के बाहर भेजा गया, सौर मंडल के बाहर भेजा गया पहला अंतरिक्ष यान कौन सा है? पायोनियर फर्स्ट। पायोनियर जो फर्स्ट है वो 11 अक्टूबर, 11 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को, उन्नीस सौ अट्ठावन को पायोनियर फर्स्ट ये आपका भेजा गया था, ठीक है। तो पायोनियर फर्स्ट जो है एक अमेरिकन स्पेस आपका क्या नाम है, अंतरिक्ष यान है, जिसको कहां भेजा गया था? पहली बार सौर मंडल के बाहर भेजा गया था 11 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को। क्लियर है? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आ रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है 40, चालीसवां, और चालीसवां क्या बता रहा है? चालीसवां बता रहा है झाली बाव बावड़ी और मामादेव कुंड, झाली बाव बावड़ी और मामादेव कुंड निम्नलिखित में से किस दुर्ग में स्थित है? तो देखिएगा इसका आंसर, इसका आंसर है कुंभलगढ़ दुर्ग। इसका आंसर है कुंभलगढ़ दुर्ग। तो झाली बाग बावड़ी और मामादेव का जो कुंड है वो किसमें है? कुंभलगढ़ दुर्ग में है। और कुंभलगढ़ दुर्ग कहां पर है? राजस्थान, सॉरी राजस्थान के राजसमंद जिले में स्थित है। राजस्थान के <clears throat> Sachin Morwal ji excellent, thank you साहब। <clears throat> आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, राज्यों के निर्वाचन आयोग, राज्यों के निर्वाचन आयोग विधानसभा के सदस्यों की अयोग्यता के संबंध में, अयोग्यता के संबंध में अपना परामर्श देते हैं। देखिएगा निर्वाचन आयोग अगर भारत के पर्सपेक्टिव में देखा जाए, कैसे भारत के पर्सपेक्टिव में कैसे देखा जाए, कि अगर लोकसभा या राज्यसभा का कोई सांसद, ठीक है, वहाँ पर किसी अयोग्यता को लेकर है तो इसका निर्णय कौन करेगा? इसका निर्णय करेगा राष्ट्रपति। और राष्ट्रपति कब करेगा? जब निर्वाचन आयोग उसको ये बताएगा या उसको एडवाइस देगा राष्ट्रपति को कि ये अयोग्यता का संबंध है और आपके क्या नाम है और अपना ये परामर्श दे सकते हैं। तो ये कौन देगा? अगर राज्यों से संबंधित है तो वही निर्वाचन आयोग किसको देगा? राज्यपाल को देगा। और देश में किसको देगा? राष्ट्रपति को देगा। क्लियर है? मतलब इसको रटने की आवश्यकता है नहीं। तो आपको देखना होगा कि जब निर्वाचन आयोग की बात आए और विधानसभा के सदस्य की अयोग्यता की बात आए तो किसको परामर्श देगा? राज्यपाल को देगा। किसको देगा? राज्यपाल को। अब वही विधानसभा की किसी के आए, लोकसभा की बात आए या राज्यसभा की बात आए, उनके सदस्य के बारे में बात आई, अयोग्यता के बारे में, तो किसको परामर्श देगा? वह राष्ट्रपति को देगा। किसको देगा? वह राष्ट्रपति को देगा। आगे देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के सर्वोच्च न्यायालय के, मतलब मैं देख पा रहा हूँ कि जो एग्जाम में जो पेपर है, कल का पेपर है, आज मतलब आज का भी जो पेपर है और शायद अभी जो पेपर चल रहा है, राजस्थान में पॉलिटी जो होती है ना वो बड़ी सिस्टमेटिक डाली जाती है। वन लाइनर वाला क्वेश्चन नहीं होता है इसके अंदर कि यह इस जो नो इस प्रकार से इस प्रकार डाल दिया गया कि कौन सा है इसमें ये फैक्ट डाल दिया। ऐसे जो फैक्ट आ रहे डायरेक्टली आप देखना पॉलिटिक के अंदर कौन सा फैक्ट नहीं आता, बाकायदा कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन आते हैं। अगर आपने पॉलिटिक्स को समझ रखा है वही आप आंसर दे पाओगे, वरना इसका आंसर ऐसा मिलेगा नहीं कि इसका आर्टिकल कौन सा है। आजकल ये क्वेश्चंस आपके राजस्थान में नहीं पूछे जाते। rpsc और अधीनस्थ बोर्ड में जो क्वेश्चंस आते हैं पॉलिटिक्स के, वो वाकई में अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आते हैं और जिस प्रकार से पूछे जाते हैं उनका लेवल बड़ा शानदार होता है। इससे पहले का जो क्वेश्चन था पॉलिटिक्स का बड़ा शानदार था, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय अधिकार क्षेत्र, ठीक है, प्रत्यक्षता संबंधित है? तो आपको समझिएगा पहले अपीलीय अधिकार क्षेत्र क्या होता है। अपीलीय अधिकार क्षेत्र क्या होता है तो देखिएगा <clears throat> आप भारत का जो सुप्रीम कोर्ट होता है और आपका जो हाई कोर्ट होता है एक अपीलीय न्यायालय होता है। अपीलीय न्यायालय का मतलब होता है जो भी आपका क्या नाम है, आपके जो राज्य के तमाम डिसीजन होते हैं हाई कोर्ट्स में और आपके सुप्रीम कोर्ट के जो देश में डिसीजन आते हैं उनको सुरक्षित रखा जाता है। आर्टिकल 136 के तहत, आर्टिकल 136 के तहत जो वर्डिक्ट देता है, यानी सुप्रीम कोर्ट ने कोई वर्डिक्ट दिया, किसी चीज का फैसला दिया, उस फैसले के आधार पर भारत के सभी कोर्ट क्या करेंगे, उसके आधार पर फैसला सुनाएँगे। जैसे मान लो किसी हिसाब से कोई फैसला के मर्डर का आया, कोई फैसला चोरी का आया, या कोई संवैधानिक स्थिति के बारे में बात आई, तो वही फैसला को आपके नजीर पेश करके, नजीर पेश करके उसको क्या करेंगे, आपके भारत के अन्य कोर्ट भी इसको लागू करेंगे। तो दीवानी, अपराधी, संवैधानिक आपके संवैधानिक मुकदमों की अपीलें इसमें शामिल होगी, जो किसमें आ रहा है, इसका डी आंसर हो रहा है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो दीवानी, आपराधिक और, और आपके संवैधानिक मुकदमे होते हैं, उनकी अपील को नजीर मान के अन्य कोर्ट भी क्या करते हैं, आपके इसको फॉलो करते हैं कि उसी हिसाब से उनका आपके क्या नाम है, डिसीजन दिया जाए। ठीक है, इसके बाद देखिएगा सल्यूट फर्स्ट एक है। देखिएगा सल्यूट जो फर्स्ट है वो एक अंतरिक्ष स्टेशन है। क्या है वो? एक अंतरिक्ष स्टेशन है जिसको भेजा था रूस ने, सोवियत संघ ने, उस समय भेजा था सोवियत संघ ने। इसको डॉस वन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? डॉस वन भी कहते हैं सल्यूट वन को। और ये उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर को, उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर को यह है सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजा था, भेजा था। सॉरी सैटेलाइट नहीं था, अंतरिक्ष स्टेशन था। अंतरिक्ष स्टेशन ये पहला था, विश्व का पहला अंतरिक्ष स्टेशन था जो सोवियत संघ की सरकार ने या सोवियत संघ ने आपके अंतरिक्ष में भेजा था। अंतरिक्ष स्टेशन क्या होते हैं कि जहां पर आपके क्या नाम है, ऐसा स्टेशन 44 में देखिएगा कि निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान के राज्यपाल के संबंध में असत्य है?
44 में देखिएगा, निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान के राज्यपाल के संबंध में असत्य है? तो आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान, देखिए, राज्यपाल को प्रशासनिक सहायता प्रदान करने के लिए राज्यपाल सचिवालय कार्यरत है। बिल्कुल होता है, राष्ट्रपति का भी है, राष्ट्रपति आपका सचिवालय भी है, आपका क्या नाम है, राज्यपाल का भी होगा। राज्यपाल को मृत्युदंड के दंडादेश के विरुद्ध क्षमादान की शक्ति प्राप्त नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि राज्यपाल को यह शक्ति प्राप्त होती नहीं है। यह मृत्युदंड के दंडादेश की जो आपका अधिकार होता है केवल किसके पास होता है? केवल राष्ट्रपति के पास होता है। किसके पास होता है? राष्ट्रपति के ही पास होता है। आगे देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका जैसे 45 है, 45 में क्या आ रहा है कि किस शॉर्ट की कुंजी का प्रयोग होता है? तो शिफ्ट प्लस डिलीट में होता है ये वाला। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है 46, 46 में देखिएगा कि किसी कॉलम के आइटम्स को कुछ अनुक्रम या क्रम ऑर्डर में व्यवस्थित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सॉर्टिंग कहते हैं। क्लियर है यहां तक? इसके बाद देखिएगा किस बजट वर्ष में राजस्थान के मुख्यमंत्री ने राज्य स्तरीय पंचायत अवार्ड योजना की घोषणा की थी? वो है 16 और 17, सॉरी उसका आंसर है आपका 15 और 16 के अंदर जो आपका बजट वर्ष था वो बजट वर्ष जो है 15 से 16 के बीच में इनकी क्या की गई थी, आपके राज्य स्तरीय पंचायत अवार्ड योजना की घोषणा की गई थी 15-16 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपका 50, पचासवां। देखिए पचासवें में क्या है, उन्नीस सौ उन्नीस में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कहाँ हुई थी? आपको पता वर्धा में हुई थी। इसमें कौन कौन थे? विजय सिंह पथिक थे। और <clears throat> जो वर्धा कहाँ पड़ता है? ये वर्धा पड़ता है महाराष्ट्र में। वर्धा कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र के किस वाला इलाका? नागपुर क्षेत्र वाला, ठीक है, पश्चिमी सॉरी पूर्वी महाराष्ट्र वाला क्षेत्र पड़ता है वो वर्धा। विजय सिंह पथिक थे, केसरी सिंह थे और अर्जुन लाल सेठी थे, ठीक है। उन्नीस सौ उन्नीस में वर्धा के अंदर की, ठीक है, यहाँ पे स्थापना की थी, थी। और 1920 में राजस्थान केसरी, राजस्थान केसरी यहाँ से आपका, आपका समाचार जो पत्र था वो प्रकाशित हुआ था। फिर विजय सिंह पथिक कहाँ गए थे? अजमेर आ गए थे। वहां पर तर, आपके नवीन राजस्थान या तरुण राजस्थान की शुरुआत की थी उन्होंने, ठीक है। इसके बाद देखिएगा 50 के बाद में आता है 50 के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, 52। तो देखिएगा राजस्थान सरकार ने किस वर्ष में राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड को 5 सरकारी कंपनियों में बांट दिया गया था? वो ईयर कौन सा है? वो ईयर है 19 जुलाई 2000 के अंदर इसको 5 कंपनियों में बांट दिया था। इसका आंसर है सी। ठीक है, आगे देखिएगा 54, और 54 में क्या आ रहा है कि निम्नलिखित में से या कौन सी पर्वतारोही पांच, पांच आपकी 8000 मीटर से ऊंची चोटियों के शिखर पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? ये आपकी प्रियंका मोहते, ये सतारा जिले की आपके महाराष्ट्र से आती है। कहां से आती है? महाराष्ट्र से आती है। Mount Abu, sorry Mount Everest, ठीक है, अन्नपूर्णा, मेकालू, है ना, ये पर्वत श्रेणियों पे कंचनजंगा, ठीक है, इन चढ़ी आपकी चोटियों पर पांच चोटी, सॉरी पांच चोटियों पर चढ़ी है। कौन कौन सी है? आपकी माउंट एवरेस्ट है, दूसरी आपकी कंचनजंगा है, माउंट लोटसे है, मकालू है, अन्नपूर्णा है, ये पांच चोटियों पे चढ़ी है। ठीक है, जो 8000 से अधिक से ऊंची चोटी है। फिर देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आ रहा है, 57। देखिए कल जैसे मैंने बताया था इंदिरा गांधी शहरी यो-, रोजगार गारंटी योजना है, उसके अंतर ये कब स्टार्ट हुई थी? 9 सितंबर 2022 के अंदर मुख्यमंत्री ने की थी। कहाँ आपके कितना, कितना दिन का रोजगार है? 100 दिन का रोजगार है। बेरोजगारों को कितने दिन का रोजगार गारंटी मिलेगी? 100 दिन की मिलेगी। आप देखिएगा क्वेश्चन का पैटर्न समझो, यानी सारे क्वेश्चन एक दूसरे से लिंक आ रहे हैं, यानी कि फर्स्ट पाली में, सेकंड पाली में, थर्ड पाली में, फोर्थ पाली में, इसमें पहले डेट आ गई लागू करने की, इसमें उसमें इसमें दिन, इसमें दिन आ गई, अगली पारी में क्या जाएगा, ये कहां पे लागू हुई, किस राज्य में लागू, क्या नाम, किस जिले में सर्व सबसे पहले लागू हुई, या तारीख आ जाएगा, या इस योजना की स्कीम के बारे में कुछ डिटेल आ जाएगी, कौन कौन से कथन सही है, कौन कौन से कथन गलत है। तो इसका मतलब है कि अगर आप कोई स्कीम के बारे में पढ़ो तो ओवरऑल स्कीम को पढ़ो, क्योंकि आप जब देख रहे हो, और देखिए बात, देखिए बात है, किसी का जो थर्ड है, किसी का फोर्थ आपका आ रहा है, किसी का नेक्स्ट फिफ्थ और सिक्स पाली में आएगा इसका आंसर, वो क्वेश्चंस आएंगे। तो इसका मतलब है कि क्वेश्चंस का पैटर्न देख लीजिए एक बार, तो इसका मतलब है कि वहीं से क्वेश्चन घूम फिर के आ रहे हैं, उसी से लिंक करके आ रहे हैं। ये देखिए इंदिरा गांधी वाला आ रहा है, आपके राज्य मानवाधिकार आ रहा है, बार बार आ रहा है, अभी नदियों का वाला आ रहा है, नदियों को बार बार वही क्वेश्चन घूम घूम के आ रहे हैं, उनकी सहायक नदियां कभी बाई तरफ से गई, दाई तरफ से, कभी कृष्णा की, कभी गोदावरी की, कभी आपकी क्या नाम है कावेरी की। तो समझिएगा नदियों के क्वेश्चंस, योजना की स्कीम्स के क्वेश्चंस वही घूम घूम के आ रहे हैं, तो इसको देखिएगा घूम, <clears throat> राज्यपाल के क्वेश्चंस वही आ रहे हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 60 क्वेश्चन, और 60 क्वेश्चन में क्या बता रखा है, कि राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश में मुकुंदरा की पहाड़ियां स्थित है? कल बताया था मैंने आपको, क्या बताया था? राजस्थान का ये जो इलाका है जिसे हम क्या कहते हैं, दक्षिण पूर्वी राजस्थान कहते हैं, जहां पर कोटा, कोटा, बारा, झालावाड़, झालावाड़, झालावाड़ के बाद क्या होता है, कोटा, बारा, झालावाड़, बूंदी, इन इलाकों के अंदर है ना एक मालवा का पठार है। बताया था नहीं बताया था मैंने आपको? मालवा का पठार कहां पड़ता है? मध्य प्रदेश में, और भारत वो राजस्थान के दक्षिण पूर्वी इलाके में स्थित है। तो दक्षिण पूर्वी इलाके में जो आपका ये जो पठारी भाग है वो आपका किसका भाग है? मालवा का पठार का भाग है। कोटा में क्या है? मुकुंदरा हिल्स है। तो मुकुंदरा हिल्स किसका पार्ट हो गई? मालवा का पठार का भाग हो गई। हाड़ौती का पठार का भाग हो गई। हाड़ौती का पठार किसका भाग है? तो देखिएगा मालवा का पठार का भाग है। तो आंसर क्या हो गया? सी हो गया। इसका मतलब है डिटेल में पढ़ाया जाए और कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ाया जाए और मैपिंग के साथ पढ़ा जाए तो क्वेश्चंस बड़े सिंपल हो जाते हैं। उनके देखने के तरीके और सोचने समझने के तरीके बिल्कुल तब्दील हो जाते हैं इसके अंदर। ठीक है, तो आप समझिएगा मालवा का पठार किसका भाग है, सॉरी अठौती का पठार किसका भाग है? मालवा के पठार का भाग है। ठीक है, आगे देखिएगा साठ के बाद में, साठ के बाद में जो क्वेश्चन आ रहा है सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में देखिएगा चांदी के बर्तन, चांदी के बर्तन हवा में कुछ दिन खुले रखने से क्या बनने के कारण वह काले हो जाते हैं? अगर चांदी के बर्तनों को खुले में रख दोगे तो वो काले क्यों पड़ जाते हैं और काले होने का उनका कारण क्या है? ठीक है, कोई बता सकता है? तो इसका आंसर है सी, ए जी टू एस, इसका आंसर सी आएगा, ए जी। देखिएगा इसका आंसर, एक मिनट रुकिएगा, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है। चलिए
अगर वहां ऐसी दिक्कत आ गई।
प्रिय विद्यार्थियों, तकनीकी कारण आ गई थी, तकनीकी कारण के कारण ये थोड़ा सा <clears throat> रुक गया था। तो अब देखिएगा <clears throat> कि जो 63 है, चांदी के बर्तन हवा में कुछ दिन खुले रखने के से क्या बनने के कारण काले हो जाते हैं? ए जी टू एस जो है इसके बनने से क्या हो जाते हैं, वह आपके काले पड़ जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, और 64 में क्या बता रखा है कि शब्द पारिस्थितिकी को सर्वप्रथम दिया था, किसने दिया था? रिटर दिया, रिटर ने दिया था। ठीक है, जो इकोलॉजी वर्ड है वो आपके किसने दिया था? रिटर ने इसका वर्ड्स का दिया था। आगे देखिएगा, राजस्थान में मिशन बुनियादी या बुनियाद का संबंध है डिजिटल लर्निंग से। किससे है? डिजिटल लर्निंग से है। इसकी शुरुआत हुई थी पांच सितंबर दो हजार, पांच सितंबर दो हजार बाईस में शिक्षा मंत्री, शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने इसकी शुरुआत की थी, जिसमें आपके राजस्थान के अंदर आपके, आपके डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म यानी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे उनको बच्चों को प्रोत्साहित करने के लिए कि वहां पर लर्निंग उनको मिल सके, जो गांव में दूर दराज के व्यक्ति हैं, बच्चे हैं, उनको आप ऑनलाइन एजुकेशन प्राप्त हो सके, इसलिए क्या किया गया था? मिशन बुनियाद की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपका 66। तो देखिएगा 66 में क्या है कि डीआरडीओ के, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डीआरडीओ का मुख्यालय कहां पर है? डीआरडीओ का मुख्यालय नई दिल्ली। किस कहां पर है? नई दिल्ली इसका मुख्यालय है। नई दिल्ली इसका मुख्यालय है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा, और इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? समीर वीर कामत है। समीर वीर कामत डीआरडीओ के क्या है? इसके अध्यक्ष है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है वो 67 है। 67 में देखिएगा, देश के <clears throat> देश डी ए एच एस आहार उन रोगियों को प्रस्तावित की जाती है जो इस रोग से ग्रसित है। तो जो उक्त जो हाई आपका ब्लड प्रेशर रहता है, हाइपरटेंशन रहता है, उनको क्या किया जाता है, आपके इनको रिकमेंड किया जाता है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, 68 जैसे बता चुका हूं, कई बार नदियों के क्वेश्चंस आ ही रहे हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन न क्वेश्चन नदी का आता ही है। नदी जिसे पश्चिमी बंगाल का क्या कहते हैं, शोक कहते हैं। देखिए छोटा नागपुर पठार है, वहां से कौन सी नदी निकल रही है? दामोदर नदी निकल रही है। कौन सी निकल रही है? दामोदर। दामोदर किस सहायक नदी है? हुगली की है। किसकी है? हुगली की सहायक नदी है। हुगली कहां से निकलती है? फरक्का नामक स्थान से गंगा से निकल जाती है। गंगा का ही एक वितरिका है, गंगा से अलग होती है, गंगा की एक शाखा है, ठीक है। और इसमें वेस्ट बंगाल में क्या कहते हैं उसको? हुगली कहते हैं। दामोदर, झारखंड होते हुए वेस्ट बंगाल में जाती है। दूसरी बात, झारखंड दामोदर की दो सहायक नदियां हैं, एक तो है कोनार नदी, एक तो है सॉरी इधर की तरफ जो आती है नदी वो आती बराकर नदी, वो आती है बराकर नदी, और इधर की तरफ आती कोनार नदी। क्या आती है? कोनार नदी। कोनार नदी पर क्या बांध है? कोनार बांध है। बराकर में को <clears throat> बराकर में बांध है, बराकर बांध है। तलैया बांध है, जो इन पर बांध का निर्माण किया गया है। भारत की पहली नदी घाटी परियोजना दामोदर नदी घाटी परियोजना है। भारत की पहली नदी घाटी परियोजना दामोदर नदी घाटी परियोजना है, जिसका निर्माण उन्नीस सौ अड़तीस, सॉरी, उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ अड़तालीस में अमेरिका के सहयोग से, ठीक है, अमेरिका में एक नदी है उसका नाम है टेनेसी नदी घाटी परियोजना, उसके आधार पर भारत में पहली नदी घाटी परियोजना प्रारंभ की गई थी। किस पर? दामोदर पर। क्यों की गई थी? क्योंकि हर साल पश्चिम बंगाल में क्या आती है, इस नदी में बाढ़ आती है और बाढ़ आने के कारण पश्चिम बंगाल को जान माल का हानि होती है, इसलिए क्या कहते हैं पश्चिम बंगाल का क्या कहते हैं इसको? शोक कहते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 73, नेक्स्ट क्वेश्चन है 73, और 73 में देखिएगा 73, 73 में देखिएगा अधिकांश, अधिकांश रोगजनक, रोगजनक जीव जो अतिसार, जो क्या करता है, अतिसार का कारण बनते हैं, वह संचारित होते हैं। बताइएगा अतिसार कब हो पाता है? अतिसार जब होता है जब मल मौखिक मार्ग से जाते हैं, मुख से जाते हैं। क्लियर है? आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन 74, और 74 में क्या है कि असत्य कथन को छाटिए, तो ग्रेफाइट में विस्थानीकृत इलेक्ट्रॉन होते हैं क्या? ठीक है, होते हैं, बिल्कुल होते हैं। ग्रेफाइट को एक स्नेहक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, क्या करते हैं क्या? बिल्कुल लुब्रिकेंट के तहत इसको करते हैं। ग्रेफाइट विद्युत प्रवाहित नहीं करता, बिल्कुल करता है, यह सत्य गलत है, ग्रेफाइट बिल्कुल करता है। ठीक है, ठीक है, फिर ग्रेफाइट के प्रति बिल्कुल संरचना बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन 77, और 77 के बाद इस 77 का इसका आंसर आएगा आपका सी। देख लीजिएगा साइंस के जो विद्यार्थी हैं इसका आंसर क्या है? इसका आंसर सी है, जो अभिक्रिया नहीं होती वो M G plus, uh, C U S O four, M G S O four plus C का कॉपर इसे हम कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> 79, 79 में क्या है? मोकड़ी। 79 में क्या है? मोकड़ी क्या है? आपको पता है महिलाएँ हमारे पश्चिमी राजस्थान में, अ, लाख की चूड़ियों को क्या कहते हैं? मोकड़ी कहती है। ठीक है, तो ला-, लाख की चूड़ियों को क्या कहते हैं? लाख की मो-, मोकड़ी कहते हैं इसको, लाख की चूड़ियों को। आगे देखिएगा 81 आता है। 81 में देखिएगा जो क्वेश्चन है कि अजरक प्रिंट के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो आपको पता ही है बाड़मेर प्रसिद्ध है। अजरक प्रिंट क्या होता है? या आपके क्या नाम है, <clears throat> जैसे स्नेक होता है, अजगर होता है, अजगर का जो क्या नाम है वो आपके चदरें होती है उस पर अजगर, अजगर, अजगर जैसी प्रिंटिंग पाई जाती है, तो उसको क्या कहते हैं? अजरक प्रिंट कहते हैं। क्लियर है? इसके बाद देखिएगा 82, इसके बाद देखिएगा 82, 82 में क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस इनपुट एवं आउटपुट दोनों पर कार्य कर सकता है? तो इसका आंसर है संचार डिवाइस, कम्युनिकेशन डिवाइस। यानी डिवाइस इनपुट और आउटपुट कहां पे होगा? कम्युनिकेशन डिवाइस में होगा। देख भी रहे हैं और उसमें इनपुट भी कर रहे हैं, तो संचार डिवाइस में, कम्युनिकेशन डिवाइस में ही हो पाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है राजीव गांधी, <clears throat> राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का उद्घाटन कहाँ किया गया था मुख्यमंत्री द्वारा? वो जयपुर में किया गया था। कहाँ पर? एसएमएस स्टेडियम। एसएमएस स्टेडियम कहाँ पर है? टोंक रोड पर है। कहाँ पर है? टोंक रोड पर इसकी शुरुआत मतलब आपके जयपुर के अंदर एसएमएस स्टेडियम के अंदर किया गया था इसका शुरुआत, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसने 8/10/2022 को कुआलालंपुर, कुआलालंपुर कहां पड़ता है? मलेशिया। कुआलालंपुर की राजधानी है मल, सॉरी मलेशिया की राजधानी क्या है? कुआलालंपुर है। और कुआलालंपुर कहां पर है? वो क्या पे? मलेशिया किस देश में वो आपके कौन सा प्रायद्वीप है? मलाया प्रायद्वीप है। कौन सा है? मलाया प्रायद्वीप है। तो मलाया प्रायद्वीप है मलेशिया, मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में आयोजित विश्व बिलियर्ड्स आपके चैंपियनशिप अपना 25वां खिताब जीता है। बताइए किसने जीता है? ये पंकज आडवाणी ने जीता है। और पंकज आडवाणी जो है बिलियर्ड्स गेम खेलते हैं और उनका ही आपके कहना बार बार उनका नाम आता रहता है। फिर आता है किस बैंक द्वारा भारत की प्रथम इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक बैंक की गारंटी दी गई है? वह बैंक है एचडीएफसी। अभी हाल ही में सुर्खियों में आया था कि आपको सब काम जो आपका क्या नाम है, जो भी आप लोगे, जो भी आप क्या नाम है लोन वोन लोगे तो आपकी सारी जो इंक्वायरी है कहाँ पर हो जाएगा? ऑनलाइन हो जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक आपका हो जाएगा सारा डेटा सिस्टम, उसके आधार पर क्या किया जाएगा, आपको लोन वोन प्रदान किया जाएगा। फिर है आपके क्या नाम है नेक्स्ट जो आपकी क्वेश्चन है 87, 87 में देखिएगा क्वेश्चन है राज्य सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए कौन कार्य करता है, कौन अधिकृत है, कौन अथॉरिटी प्राप्त है? राज्य का महाधिवक्ता। महान्यायवादी तो कहां पड़ता है? देश में, यानी भारत सरकार को। ये तो देगा भारत सरकार को, ये तो देगा भारत सरकार को देगा। महाधिवक्ता देगा राज्य सरकार को, किसको देगा? राज्य सरकार को, ठीक है। कानूनी मामलों में सलाह कौन देता है? आपका राज्य का महाधिवक्ता देता है। वर्तमान में राज्य का महाधिवक्ता कौन है? एम एस सिंघवी है। कौन है? एम एस सिंघवी है। सिंघवी जो है वो आपके मुख्यतः जोधपुर मारवाड़ क्षेत्र में पाई आपकी जाती है। तो प्रथम कौन है? प्रथम थे नरपत सिंह लोढ़ा। क्लियर है, ये प्रथम क्या थे? राज्य के महाधिवक्ता थे। इसके बाद देखिएगा राजस्थान का एकीकरण सब जानते ही हैं, सात वर्ष सभी को पता है, सात चरणों में, सॉरी सात चरणों में ही इनका क्या हुआ है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आता है 93। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93, और 93 में क्या है क्वेश्चंस में कि <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सुविधा आपको अपने वर्कशीट में डेटा को कम करने के लिए अनुमति देती है? उसका आंसर है फिल्टर्स। ठीक है, फिल्टर कर दो आप वर्कशीट के अंदर तो डेटा को क्या कर देगी, वो कम करने की अनुमति देती है, तो फिल्टर्स के तहत होता है। फिर आगे देखिएगा, अजमेर, अजमेर राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? देखो अजमेर के जो मुख्यमंत्री थे हरिभाऊ उपाध्याय थे, उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ छप्पन तक अजमेर राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? हरिभाऊ उपाध्याय थे। आगे देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी सात चरण हो गए और सात चरण के बाद आपके हरिभाऊ उपाध्याय हो गए। उपाध्याय के बाद में जो नेक्स्ट है आपका आएगा 96, और 96 में देखिएगा कि अति आर्द्र जलवायु प्रदेश, यानी जहाँ पे आर्द्रता काफी ज्यादा है, आर्द्रता कहाँ रहेगी? जहाँ पानी की मात्रा ज्यादा रहेगी। ठीक है, कौन सा जिला स्थित नहीं है? ये बात कर रहा है कि कौन सा जिला स्थित नहीं है। तो अति आर्द्र कहाँ पड़ता है? जब गर्मी पड़े और क्या नाम है, और बारिश भी खूब होती हो, और क्या नाम है, जलवायु कहाँ पाई जाएगी? उत्तरी चित्तौड़ पाई जाएगी, बांसवाड़ा में पाई जाएगी, बारां में पाई जाएगी, लेकिन सिरोही में नहीं पाई जाएगी, क्योंकि सिरोही इलाका कौन सा है? पूरा माउंटेन वाला इलाका है। ठीक है, पूरा पहाड़ी इलाका है, इसी कारण क्या है तो वहां पर ठंडक ज्यादा रहती है, आर्द्र जलवायु नहीं रहती, अति आर्द्र। क्लियर है? उसके बाद देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है 101। उसके बाद है 101, इसमें आ रहा है कि अजमेर के अजयराज चौहान के पिता कौन थे? अजयराज चौहान के पिता थे पृथ्वीराज प्रथम। क्लियर है? इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान, राजस्थान के राज्यपाल की लोकायुक्त की नियुक्ति के लिए निम्न में, निम्न में से किसके साथ परामर्श करता है? तो आपको पता होना चाहिए कि मुख्यमंत्री, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और विधानसभा प्रतिपक्ष का नेता, ये तीन मिलकर क्या करते हैं? राज्यपाल इसको एडवाइस देते हैं, इसको परामर्श देते हैं कि इसको व्यक्ति को लोकायुक्त को क्या जाए, किया जाए, चुना जाए। कौन कौन है? मुख्यमंत्री, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और विधानसभा का प्रतिपक्ष का नेता, यानी अपोजिशन पार्टी का नेता। यानी अपोजिशन पार्टी यानी राजस्थान में सीटें कितनी हैं? 200 हैं, और 200 में से जिस पार्टी को 1/10 कम से कम सीटें प्राप्त होगी और जिसको सर्वाधिक सीटें 1/10 से अधिक है ना प्राप्त होगी, यानी 20 सीटें हो गई। यानी विपक्ष पार्टी का नेता बनने के लिए 1/10 कितना होता है? 20। यानी किसी पार्टी को 20 सीटें प्राप्त हुई है कम से कम, तो वो क्या बन सकता है? विपक्ष का नेता बन सकता है। मान लीजिए किसी पार्टी को 20 प्राप्त हुई है और किसी पार्टी को 25 प्राप्त हुई है हाईएस्ट, तो 25 वाले को क्या बनाया जाएगा? आपका क्या नाम है? विपक्ष का नेता बनाया जाएगा, जिस पार्टी के नेता को बनाया गया है। तो इसका मतलब इसका सी आंसर है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है, इसका है 106। नेक्स्ट क्वेश्चन है 106। 106 में क्या बता रहा है? राजस्थान के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? ये प्रथम अध्यक्ष है वित्त आयोग कृष्ण कुमार गोयल। कौन है? कृष्ण कुमार गोयल। ये कब बने थे? उन्नीस सौ पिचानवे में। कब बने थे? उन्नीस सौ पिचानवे के अंदर ये अध्यक्ष बने थे कृष्ण कुमार गोयल, जो भारत की सॉरी राजस्थान के क्या है, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष है। इसके बाद देखिएगा <clears throat> ज्योति जो किरण है वो राजस्थान की पांचवी है। माल-, माणिक चंद सुराणा है वो दूसरे हैं। हीरालाल देवपुरा जो है राजस्थान के दूसरी है, दूसरे हैं। और जो चौथे हैं वो बीडी कल्ला है, जो चौथे हैं वो बीडी कल्ला है। और वर्तमान में जो छठे हैं उनका नाम है प्रद्युमन सिंह। कौन है वर्तमान में? प्रद्युमन सिंह जो है वर्तमान में वित्त आयोग के क्या है, राजस्थान वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। क्लियर है? वित्त आयोग क्या काम करता है? यह राज्य और आपकी पंचायतों के मध्य, पंचायती राज के मध्य या स्थानीय स्वशासन के मध्य, राज्य सरकार और स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन के मध्य आपके क्या नाम है, किसका करता बंटवारा, राज्य के तमाम जो पांच वर्ष के जो अगले, अ, बजट होगा या जो भी पैसा जो कमाती है राज्य सरकार, उसका कहाँ का आवंटन होगा, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार के बीच में वो आवंटन कौन करता है, पर आपका वित्त आयोग करता है, फाइनेंस कमीशन करता है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ रहा है हंड्रेड के बाद में, सॉरी आपका सौवा क्वेश्चन आ रहा है। सौवा क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी नवीनतम पर्वतमाला है या नवीनतम पर्वत श्रृंखला है? तो देखिए बता चुका हूं मैं आपको कि आपकी अन्नामलाई क्या है, दक्षिण भारत के अंदर है, क्लियर है। अरावली का है वो विश्व की सबसे प्राचीन है। विंध्याचल कहाँ है, आपके मध्य प्रदेश में। देखिए ऊपर की जो है हिमालय के अंदर, कल बता रहा था मैं आपको, जब घूम के वही क्वेश्चन आ रहे हैं, कल भी मैंने बताया था और वापस ये क्वेश्चन आ चुका है, पूरी रेंज बताई थी मैंने। अगर कल आपने पढ़ा होता तो ये चीजें आपको आंसर ठीक कर देते। तो पहला तो है कराकोरम, दूसरा कौन सा है लग आपके लद्दाख, तीसरा जास्कर, चौथा कौन सा धौलाधर सॉरी पीर पंजाल, पांचवा धौलाधर, छठा है शिवालिक। और ये तीनों छह छह की रेंज किसमें आती है, हिमालय में आती है। किसमें आती है, हिमालय में आती है। छठी कौन सी आ गई, शिवालिक। तो शिवालिक कैसी है, एक नवीनतम पर्वतमाला है। अरावली पर्वतमाला है, अरावली पर्वतमाला अमेरिका में अल्पेशियन पर्वतमाला, अमेरिका में अल्पेशियन पर्वतमाला और आपके यूरेशिया यानी यूरोप और एशिया के मध्य जो स्थित पर्वतमाला उसका नाम है यूराल पर्वतमाला। ये तीन पर्वतमाला जो है विश्व की प्राचीनतम पर्वतमाला है जो प्री कैम्ब्रियन काल की है। ये तीन पर्वतमालाएं कौन सी है? विश्व की प्राचीनतम पर्वतमाला कौन कौन सी? अरावली, दूसरी विंध्याचल और सॉरी पहली अरावली, दूसरी अल्पेशियन और तीसरी यूराल पर्वतमाला आपकी आती है। जबकि, जबकि जो नवीनतम पर्वतमाला है वो नवीनतम पर्वतमाला कौन सी है? आपकी हिमालय पर्वतमाला है। और हिमालय पर्वतमाला में छह श्रेणियां हैं। कितनी श्रेणियां हैं? छह श्रेणियां हैं। और जो छठी श्रेणी है वो कौन सी है? शिवालिक है। क्लियर है? आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन हंड्रेड के बाद में आता है आपका, फिर आपका क्वेश्चन आता है एक सौ सात। इसके बाद देखिएगा सात, और सात में क्या बोल रहा है? इंद्रावती, जो पढ़ा रहा वही आपके क्वेश्चन आ रहे हैं। देखिएगा ये बड़ा बताया था कि इन क्वेश्चंस के बारे में बिल्कुल आता है। इंद्रावती नदी, नदी <clears throat> किसकी सहायक नदी है? किसकी सहायक नदी है? आपको पता है कृष्णा की है क्या? नहीं है। कावेरी की है क्या? नहीं है। गोदावरी की है क्या? बिल्कुल है। महानदी की है क्या? नहीं है। महानदी क्या बताया था कल? तेल, बाग, हसदो, आपकी क्या नाम है, शिवनाथ। कृष्णा की क्या है? कृष्णा की है दोनी, पंचगंगा या पंचगंगा, दूध गंगा, माल प्रभा, घाट प्रभा, ये नदियां किसकी है? कृष्णा की है। कावेरी के बताया था लक्ष्मण तीर्थ, और क्या बताया थी इसके बारे में? चौवारी, अकावेरी, लक्ष्मण तीर्थ, नोइल, यह किसकी सहायक नदियां हैं? कावेरी की है। गोदावरी की इंद्रावती है, साबरी है, सिलेरू है, पेनगंगा, वेनगंगा, प्रवरा, मंजरा, किन्नरसानी, ये किसकी नदी है? गोदावरी की नदियां हैं। तो गोदावरी की नदी कौन सी? इंद्रावती। तो इंद्रावती किस तरह से मिलती है? आपके <clears throat> बाईं तरफ से मिलती है। किसकी तरफ से मिलती है? बाईं तरफ। ये आपकी क्या नाम है? गोदावरी नदी है। ये गोदावरी नदी है। कहां से निकलती है? ये निकलती है महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट के अंदर पर्वतमाला पड़ती है, उसमें एक स्थान पड़ता है त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर से ये क्या नाम नदी निकलती है। ये महाराष्ट्र, आपके क्या नाम है, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना और आपके छत्तीसगढ़ की सीमा बनाते हुए कहां गिरती है? बंगाल खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो आ रहा है एक सौ दस।
110 वाला क्वेश्चन है, उसमें क्या बता रहा है, तेरह ताली नृत्य लोक देवता के लोक देवता की स्तुति में किया जाता है। बताइएगा, तेरह ताली नृत्य कल बताया था मैंने आपको, कल जो शाम वाला क्वेश्चन था तो नृत्य पे क्वेश्चन आ रहा है, रिलेटेड वो क्या आ रहा है, तो रामदेव जी इसका आ रहा है। तो मेघवाल जाति की क्या नाम है, स्त्रियां क्या करती है यहाँ पर, नृत्य करती है, ठीक है, जो तेरह ताली नृत्य होता है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ ग्यारहवां, एक सौ ग्यारह में देखिएगा जो क्वेश्चन आ रहा है, रक्त कोशिकाएं जो शरीर को सूक्ष्म जीवों वो अन्य बाहरी पदार्थों में सुरक्षित रखती है वह है श्वेताणु। इसका आंसर क्या है, श्वेताणु है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ बारहवां, इंदिरा, इंदिरा रसोई योजना के अंतर्गत प्रति प्लेट दोपहर का भोजन उपलब्ध करवाते हैं। तो आपको पता ही सभी ने खाई चुका हूं, आठ रुपए आपके इंदिरा रसोई के तहत की जाती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एक सौ तेरह, एक सौ तेरह में देखिएगा भारत में शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं। आपको पता है हिमालय रेंज, देखो ये आपका पृथ्वी है और पृथ्वी के बीच बीच रेखा खींची गई, वो आपके जीरो डिग्री उत्तरी अक्षांश, सॉरी जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, इसको क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा भी कहते हैं। यहां से उत्तर चलते हैं तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, इधर नीचे चलते हैं साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा, इसके बीच में जो पाया जाता है वो होता है उष्ण कटिबंधीय। तो इसका मतलब है शंकुधारी वन कहां पाए जाते हैं, उच्च अक्षांशों पर। उच्च अक्षांश मतलब साढ़े तेईस से ऊपर, ठीक है। तो इसका मतलब इस एरिया के अंदर और नीचे की तरफ इस एरिया में। तो हाई अक्षांश, हाई अक्षांश का मतलब होता है चालीस से लेकर नब्बे के बीच में, चालीस से लेकर नब्बे के बीच में। यहां पे देखिएगा वापस आ रहे हैं चालीस से नब्बे के बीच में, तो उच्च शंकुधारी कहां पाए जाएंगे, हाई लेवल पर पाए जाएंगे। तो इसका, इसका मतलब हुआ इस क्षेत्र में वो पाए जाएंगे। तो ये आपको पता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र भारत का कहां से कहां तक है, आपका राजस्थान, गुजरात, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, इसका मतलब है कि आपका त्रिपुरा और आपका किधर क्या हो, मणिपुर। तो इसका मतलब हो गया, सॉरी मिजोरम। तो इसका मतलब हो गया कि साढ़े तेईस से ऊपर तो आपको पर्वतीय इलाका कौन सा है, हिमालय वाला क्षेत्र आता है। तो हिमालय क्षेत्र कौन सा आता है, पर्वतीय वन आता है। क्लियर है। तो इसका, <clears throat> इसका जो आंसर आएगा वो आंसर क्या आएगा, पर्वतीय वन आएगा। क्लियर है। इसके बाद देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन वन फोर कि अलेस बालियास्की को नोबेल शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया, वो किस देश से आते हैं? बेलारूस से आते हैं। और ये आपके क्या नाम है, बेलारूस की राजधानी क्या है? मिन्स्क है। और बेलारूस और रूस में क्या नाम है, आपसे सीमा बनती है। और बेलारूस किसका पार्ट था? सोवियत संघ का पार्ट था। किसका पार्ट था? सोवियत संघ का पार्ट था, जो 1991 में अलग हो गया था। शांति का पुरस्कार इसलिए दिया गया क्योंकि यह रूस के खिलाफ काफी ज्यादा गतिविधियों में पार्ट लेते थे। क्लियर है? इसका आंसर बेलारूस आता है। नेक्स्ट जो आपका आता है 115वां क्वेश्चन आता है। 115 में देखिएगा, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार स्कीम को नाम बदलकर महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार <clears throat> राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार स्कीम कब कर दिया गया था? आपको पता होना चाहिए, यह जो रोजगार स्कीम थी 100 दिनों के लिए, वह स्टार्ट किया गया था आपके मानसून सत्र में। एक कानून बनाया गया था 2005 में, मानसून सेशन में, यह 2005 में। और मानसून सत्र कब चलता है? जुलाई से अगस्त। कल बताया था मैंने आपके मानसून सत्र चलता है आपके संसद का जुलाई से अगस्त। और मानसून सत्र में 2005 में कानून बना था। और जब ये कानून बना था तो इसकी तारीख जो थी नोटिफिकेशन की, बनने के बाद में 7 सितंबर 2005 को नोटिफिकेशन जारी किया गया इसका, आपकी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी का। 7 सितंबर कानून कब बना? मानसून सत्र में बना। फिर बनने के बाद में नोटिफिकेशन एक्ट का नोटिफिकेशन जारी किया गया 7 सितंबर 2005 को। यह भारत में मनरे-, नरेगा, भारत में यह नरेगा स्कीम लागू हुई थी। <clears throat> नरेगा जो स्कीम लागू हुई थी 2 फरवरी 2006 में, 2 फरवरी 2006 में लागू हुई थी। इसके पश्चात देखिएगा महात्मा गांधी, इसका नाम जो चेंज था यूपीए की सरकार ने, यूपीए की सरकार ने 2 अक्टूबर 2009 में इसका नाम चेंज कर दिया था। क्यों कर दिया था? आपको पता होना चाहिए, यूपीए की सरकार 2004 यूनाइटेड प्रोविंस अलायंस की, की सरकार बनी थी। श्रीमती सोनिया गांधी क्या थी आपकी, क्या नाम है, इसकी चेयरमैन थी। और इन्होंने इंदिरा के सोनिया गांधी ने आपके आपका प्राइम मिनिस्टर का पद ग्रहण किया नहीं था, तो सोनिया गांधी ने किसको बनवाया था? मनमोहन सिंह को बनवाया था। तो मनमोहन की सरकार जो थी, यूपीए की सरकार जो फर्स्ट राउंड था 2004 से 2009 थी। और 2004 से 9 के अंदर जो सरकार की सर्वाधिक सफलता थी वो मनरेगा थी। मनरेगा के तहत आपको पता है 2008 में क्या आई थी? महामंदी आई थी पूरे विश्व के अंदर। उस महामंदी से निकलने का तरीका कौन सा था? आपके राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार स्कीम जो थी, इसके तहत ना-, भारत के नागरिकों को जो ग्रामीण इलाकों में रहते हैं, अनस्किल्डफुल है, अशिक्षित है, अनस्किलफुल है, तो उनको क्या दिया जाएगा? सौ दिन का रोजगार दिया जाएगा। इसके तहत भारत के किसानों को, भारत के आपके जो <clears throat> तमाम जो वर्ग हैं, दलित वर्ग है, महिलाएं हैं, उनको रोजगार मिला। और रोजगार मिलने से क्या हुआ? उनके हाथों में पैसा आया और हाथ पैसा आने से क्या परचेजिंग कैपेसिटी बढ़ी और परचेजिंग कैपेसिटी बढ़ने से क्या हुआ? देश के अंदर उत्पादन बढ़ने लगा। जब उत्पादन बढ़ा तो भारत के अंदर मंदी का प्रभाव नहीं हो पाया। इसके तहत इतनी सफलता मिली कि दोबारा सरकार वापस चुन कर आ गई 2009 के अंदर। जब सरकार दोबारा चुन के आ गई तो सरकार ने इसके आगे क्या लगा दिया? महात्मा गांधी, क्योंकि आपको पता है महात्मा गांधी संबंधित है, गांवों से किसानों संबंधित है, तो उनके नाम के लगा दिया इसके महात्मा गांधी। वो कब? महात्मा गांधी का जो जन्मदिन, आपका महात्मा गांधी का जो जन्म जयंती है यानी जन्मदिन है 2 अक्टूबर, उसी के दिन 2009 के अंदर इसका नाम चेंज करके महात्मा गांधी आपका <clears throat> राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार स्कीम कर दिया गया। ठीक है, इसके बाद देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 116, 116, 116 में देखिएगा शंघाई सहयोग संगठन एससीओ, शंघाई कहां पर है? शंघाई पड़ता है आपके चीन के अंदर। चीन का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? शंघाई है। और शंघाई किस नदी पर है? यांगटी सिक्यांग नदी पर है। किस नदी पर है? यांगटी सिक्यांग नदी पर है। पूर्वी चीन सागर पर एक बड़ा शहर है। <clears throat> तो चीन क्या चाहता है? चीन चाहता है कि एशिया के जो मध्य एशिया के जो देश है, मध्य एशिया के जो देश है उनके साथ वो चाहता है अच्छे रिलेशनशिप। चीन के ऊपर पड़ता है आपका रशिया, बगल में कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, या आपके तमाम आपके ऐसे ऐसे देश जिनकी सीमाएं किसी के साथ नहीं लग रही, आपके किसी समुद्र के साथ नहीं लग रही। तो वह चाहता है कि मध्य के मध्य एशिया में या एशिया के अंदर उनके साथ व्यापारिक चीजें अच्छी होती रहे, आपके पॉलिटिकल जो रिलेशनशिप है वो भी अच्छे होते रहे। इसके लिए आपके क्या नाम है एससीओ की जो स्थापना है पंद्रह जून पंद्रह जून 2001 में कर दी गई थी। इसकी स्थापना 15 जून 2001 में इसकी स्थापना कर दी गई थी। इसके बाद देखिएगा एससीओ की स्थापना के साथ साथ जो अभी 15-16 सितंबर 2022 को जो सम्मेलन हुआ था, ये इसकी 22वीं बैठक थी। और 22वीं बैठक जो किस कहां पे थी? उज्बेकिस्तान में एक शहर पड़ता है समरकंद, और समरकंद में यहाँ पर आपकी क्या थी? आपको पता बाबर भी कहाँ का था? समरकंद का था। तो समरकंद बाबर कहाँ से आया था? समरकंद से आया था। तो समरकंद कहाँ पड़ता है? उज्बेक पड़ता है। देखिए नाम देखिएगा इनके, कजाकिस्तान, तो वहां के कजाक ट्राइबल है, तो कजाक ट्राइबल है तो कजाकिस्तान पड़ा। तजाक ट्राइबल है, वहां की जनजाति है तजाक। उज्बेक है, आपको पता है बाबर के साथ में एक उज्बेक तोपची आया था, तो इसका मतलब तोपों का जो निर्माण था या तोपों का जो बारूद का आविष्कार था चीन में हुआ था। बारूद का आविष्कार विश्व में सर्वाधिक सबसे पहले कहां पे हुआ था? चीन में हुआ। चीन से तकनीक कहां पे गई? उज्बेकिस्तान गई, और मध्य एशिया होते हुए वो यूरोप में गई थी। क्लियर है? तो उज्बेक लोगों को आपके बाबर ने पकड़ा और आपके हिंदुस्तान लेकर आए थे। तो इसका मतलब समरकंद कहां पड़ता है? आपके उज्बेकिस्तान पड़ता है। तो सहयोगी आपका शंघाई सहयोग संगठन का जो बाईसवीं बैठक हुई थी वो कहां हुई थी? उज्बेकिस्तान में एक शहर पड़ता है उसका नाम है समरकंद। अभी वर्तमान में कितने सदस्य हैं? आठ है। पहला है भारत, दूसरा तजाकिस्तान, तीसरा कजाकिस्तान, चौथा है उज्बेकिस्तान, पांचवा है रूस, छठा है चीन, सातवां है तजाकिस्तान और आठवां है मंगोलिया। ठीक है, इस प्रकार के आठ आपके देश हैं। आगे देखिएगा, सॉरी मंगोलिया नहीं है, इसका एक है पाकिस्तान। ठीक है, फिर देखिएगा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 120, 120, 120 में क्या आ रहा है कि सामान्य दृष्टि वाले युवा वयस्क के लिए निकट बिंदु दूरी क्या है? 25 सेंटीमीटर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है 121, 121 में देखिएगा, 121 में देखिएगा, निम्न में से कौन सा औद्योगिक क्षेत्र जोधपुर में नहीं है? तो आपको पता है बोरनाडा जोधपुर में है, मंडोर एक्सप्रेस जाती है, ट्रेनों के नाम देखिएगा, मंडोर कहां पड़ता है? जोधपुर की प्राचीन राजधानी मंडोर है। ठीक है, पाल शिवग्राम भी है, नापासर नहीं है। ठीक है, नापासर आपके नहीं है। देखो नापासर, और देखो जिनके आगे लास्ट में सर आता है तो इसका मतलब है यह बीकानेर, हनुमानगढ़ और क्या नाम है <clears throat> गंगानगर की तरफ का इलाका है। तो इसका मतलब ये इलाका मारवाड़ क्षेत्र में नहीं आता, सर वाला इलाका किसमें आता है? आपके गंगानगर वाले क्षेत्र में आता है। तो नापासर वाला इलाका इसमें नहीं आता। जोधपुर के अंदर बोरनाड आता है, आपका मंडोर आता है, पाल शिवग्राम आता है। आगे देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ तेईस, एक सौ तेईस वाला क्वेश्चन है, इसमें देखिएगा कि निम्न में से कौन सा साबुन बनाने में काम नहीं आता है? तो कौन साबुन बनाने में काम नहीं आता, बताइएगा इसका आंसर। निम्न में से कौन सा साबुन बनाने में काम नहीं आता? क्लियर है, बेंजाइक अम्ल, इसका आंसर कौन सा आता है? बेंजाइक अम्ल आता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाड़मेर के कानन मेले में, बाड़मेर के कानन मेले में मुख्य आकर्षण का विषय कौन सा है? मुख्य आकर्षण का विषय जो आता है, देखिए भवई नृत्य है, गुडला नृत्य इसमें किया जाता है, गिद्ध नृत्य इसमें किया जाता है, गेड़ नृत्य इसमें शामिल नहीं होता। ठीक है, कानन मेला बढ़ता है आपके बाड़मेर के अंदर। ठीक है, राजदीप सिंह ग्यारह को पेपर है sir, Rajdeep Singh C answer, पर सी किसका आंसर दिया आपने? पर्वतीय वन, ठीक, हाँ पर्वतीय वन ठीक है, बिल्कुल सही है। 115 का 2 अक्टूबर 2009 बिल्कुल करेक्ट है राजदीप जी, ठीक है। आगे देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है 125, 125, 125 में देखिएगा, राजस्थान राज्य शुगर मिल के शुगर मिल है सहकारी क्षेत्र में, कॉरपोरेशन आपके सेक्टर में, कॉर्पोरेटिव सेक्टर है क्या कंपनी, गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है क्या, सरकार वो निजी क्षेत्र का संयुक्त उपक्रम, जॉइंट अंडरटेकिंग और गवर्नमेंट ऑफ प्राइवेट, फिर आता है प्राइवेट सेक्टर कंपनी। देखो इस कंपनी की स्थापना, इस शुगर मिल की स्थापना जो हुई थी वो निजी कंपनी के तौर पर हुई थी पहले 1937 में, क्लियर है। इसके बाद में प्रथम पंचवर्षीय योजना आई और प्रथम पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित थी? कृषि पर। फिर द्वितीय पंचवर्षीय योजना आई 1 अप्रैल 1956 से, और इस पंचवर्षीय योजना में भारत सरकार ने किस पर ध्यान दिया? उद्योग पर ध्यान दिया। और जब उद्योग पर ध्यान दिया तो उद्योग पर ध्यान देने के लिए भारत के तमाम जो निजी क्षेत्र की कंपनियां थी, जो प्राइवेट कंपनियां थी, उन कंपनियों को किसमें कन्वर्ट कर दिया? सरकारी कंपनियों में कन्वर्ट कर दिया। यानी कि सारे शेयर या सारी जो अंडरटेकिंग था वो सरकार ने खुद ले लिया। अब वर्तमान में ये कंपनी कैसी है? सरकारी उपक्रम है, और उपक्रम का बना दिया गया इसको, सरकारी कंपनी का बना दिया गया इसको 1956 में। तो ये किसके तहत हुआ था? दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत हुआ था। क्लियर है। इसके बाद देखिएगा किस सभ्यता में अच्छी विकसित प्राचीर युक्त किलेबंदी के अवशेष मिले हैं। आप सभी को मालूम है कालीबंगा के अंदर ये किलेबंदी के अवशेष मिले हैं। और कालीबंगा कहां पड़ती है? हनुमानगढ़ के अंदर। क्लियर है। बीबी लाल क्वेश्चन आया था कालीबंगा, कल दोनों राउंड में क्वेश्चंस आए थे दोनों पालियों के अंदर कालीबंगा के बारे में। बीबी लाल इन्होंने किया था। कालीबंगा का अन्वेषण किस संस्था के द्वारा? भारतीय पुरातत्व विभाग, अब जो सर्वेक्षण विभाग है उसके द्वारा किया गया था। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नड़ क्या है? एक लंबी बांसुरी है। नड़ क्या है? एक लंबी बांसुरी है। नड़ लकड़ी की होती है, ठीक है। <clears throat> लंबी लकड़ी में जो, जो आवाज निकालती है उसको क्या कहते हैं? नड़ कहते हैं। इसके अलावा देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ उनतीसवां, आहड़ का उत्खनन, आहड़ कहां पड़ता है? उदयपुर में। आहड़ का उत्खनन कहां किया गया है? एस डी साकलिया के नेतृत्व में निष्पादित हुआ था। तो इसका एस डी साकलिया, आहड़ सभ्यता कहां बनी है? उदयपुर में, ठीक है, आहड़ नदी पर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमर शाही, अमर शाही जो है वो किसके है? पगड़ी है। अमर शाही पगड़ी आपके मारवाड़ क्षेत्र में, वो मेवाड़, ये मेवाड़ी पगड़ी है। ये कौन सी पगड़ी है? अमर शाही, ये मेवाड़ी पगड़ी है। क्लियर है? इसके बाद देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 132, 132 वाला क्वेश्चन है। इसमें देखिएगा कि निम्नलिखित में से राजस्थान सरकार द्वारा घोषित Rajiv Gandhi scholarship for academic excellence scheme 2021 की विशेषता नहीं है। देखिएगा पहले इसमें नहीं है। इस स्कीम का उद्देश्य राजस्थान के विद्यार्थियों को ऊंची विदेशी विश्वविद्यालयों में अध्ययन के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करना है, बिल्कुल सही है। दूसरा है, इस स्कीम में न्यूनतम 33% स्थान लड़कियों के लिए आरक्षित है, ये आंसर नहीं है। ठीक है, नहीं वाला आपका आ रहा है। इसका जिन विद्यार्थियों के अभिभावकों की वार्षिक आय 8 लाख से कम हो उनको उच्च प्राथमिकता दी गई है। इस घोषणा में राजीव गांधी के जन्म दिवस दो बीस आठ दो हजार इक्कीस को की गई थी, बिल्कुल सही है। ये तीनों की तीनों सही है। ये आपका बी वाला आंसर गलत है जो नहीं है, ठीक है, वही पूछ रहा है तो इसका आंसर क्या हो गया? बी हो गया। क्लियर है? इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 133, 133। देखिए वापस क्वेश्चन रिपीट हो गया है। कौन सा रिपीट हो गया है? अभी बात आ रही थी कि अति आर्द्र, अति आर्द्र जलवायु, ठीक है, वापिस आ रही थी, कौन सा क्षेत्र था? वो क्षेत्र नहीं है, तो सिरोही नहीं था। उसमें क्या था? उत्तरी क्या नाम है, चित्तौड़ आ रहा था। तो इसमें क्या आ रहा है? अति आर्द्र जलवायु किसमें आ रहा है? कोटा में आ रहा है। तो क्वेश्चन अभी पढ़ा ही था पढ़ने, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, कोटा, ये क्षेत्र क्या है? अति आर्द्र जलवायु वाले प्रदेश है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, स्नो टाइगर नाम से, स्नो टाइगर नाम से जाने जाने वाला 1977 में कंचनजंगा को फतेह करने वाला प्रथम भारतीय था, जिसने हाल ही में 2022 में उसकी मृत्यु हो गई है। उसका आंसर पंकज कुमार, इनकी 2022 में क्या हो गई है? मृत्यु हो गई है। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट 136 और 136 में देखिएगा पंकज मित्तल, जिस जो जस्टिस है पंकज मित्तल, वो राजस्थान के 40वें, राजस्थान के क्या है, 40वें आपके मुख्य न्यायाधीश हैं। इससे पहले वह जम्मू कश्मीर, इससे पहले वह जम्मू कश्मीर के क्या थे, जम्मू कश्मीर वह लगदा के क्या थे वो? आपके न्यायाधीश के रूप में काम कर चुके वहाँ पे, ठीक है? वहाँ के जो हाईकोर्ट है तो राजस्थान उच्च न्यायालय के जो चालीसवें क्या है, मुख्य न्यायाधीश है। राजस्थान उच्च न्यायालय में कुल टोटल संख्या कितनी है न्यायाधीशों की? टोटल पचास है, फोर्टी नाइन अन्य न्यायाधीश, एक क्या है, मुख्य न्यायाधीश है, ठीक है। विजय हजारे ट्रॉफी, विजय हजारे ट्रॉफी किससे संबंधित है? आप सभी को मालूम है, विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो आपके क्रिकेट से संबंधित है। 2022 में सौराष्ट्र, सौराष्ट्र का है आपका गुजरात वाली, और वर्सेस आपके क्या नाम महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में क्या हुई थी, आपस में फाइनल मैच हुआ था जिसमें सौराष्ट्र क्या हुआ था, 2022 की ट्रॉफी जीती थी विजय हजारे ट्रॉफी। आगे देखिएगा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के 138, राजस्थान में पंचायत समिति के सदस्य कौन होते हैं जो प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं? आपको पता है पंचायत समिति के जो सदस्य होते हैं उनको डायरेक्टली जनता चुनती है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ऊंट अनुसंधान केंद्र, ऊंट अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? आपको पता ही है बीकानेर में है। और ऊंटों पे क्या की जाती है, कला की जाती है, उसको कहते हैं उस्ता कला। उस्ता कला कहाँ की फेमस है? बीकानेर की फेमस है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 143, 143 और 143 में इसका आंसर आएगा India state of forest report 2019 के अनुसार उन राज्यों को जो यूटी नहीं है, जिनका वन क्षेत्र प्रतिशत मान नहीं है, जो या सदस्य कम है। कल का क्वेश्चन आया था, हरियाणा था, ठीक है, यानी जिनकी संख्या 10% से बहुत कम है, बड़ा न्यून है। आपको पता है कितने हैं? छह है। कौन कौन से? राजस्थान है, हरियाणा है, पंजाब है, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश है, ठीक है। <clears throat> तो राजस्थान भी कितना आ रहा है? गुजरात है, गुजरात है, बिहार है। कौन कौन से राज्य हैं? पहला है गुजरात, दूसरा है बिहार, तीसरा है राजस्थान, चौथा यूपी, पांचवा पंजाब, छठा आपका हरियाणा। ये छह राज्य ऐसे हैं जिनमें क्या है आपकी 10% से कम क्या आ रही है, आपकी आ रही है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा <clears throat> जो नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पैंतालीसवां, एक सौ पैंतालीसवां, इसमें क्या बता रखा है कि भारत के बास्केटबॉल दिग्गज, भारत के बास्केटबॉल दिग्गज वह अर्जुन पुरस्कार विजेता है जिनका 15 नवंबर 2022 को क्या हो गया था, देहांत हो गया था, गुलाम अब्बास मुंटी सर या मुंड सर, ठीक है।
मुंडसिर क्या है, इनका देहांत हो गया था, जो अर्जुन पुरस्कार विजेता है बास्केटबॉल के, ठीक है। इसके बाद देखिएगा गोडावन, गोडावन की संख्या लगभग 50 के आसपास ही है। गोडावन पक्षी है जो आपके मरुस्थलीय क्षेत्र में, जो जैसलमेर इलाकों में रहता है, निवास करता है। राष्ट्रीय मरु उद्यान, ठीक है, ये कहां पर है? जैसलमेर में स्थित है। इसके बाद देखिएगा भारत के संविधान के निम्नलिखित किस अनुच्छेद में राज्यपाल का शपथ का प्रारूप दिया गया है? वो आपका आर्टिकल 159 के तहत दिया गया है। क्लियर है। फिर आ रहा राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार मैदानी क्षेत्र में कितने प्रतिशत तक क्षेत्र वनों के अंतर्गत होना आवश्यक है? मानक तो कितना है? 33%, लेकिन अभी वर्तमान में कितना है? लगभग 9 या nine nine point thirty two है, या कई बार आपका 9.5 भी आ जाता है। ये तो वर्तमान में है राजस्थान का, लेकिन 33% जो है वो एक मानक है। तो ये बोल रहा है मैदानी क्षेत्र में कितने प्रतिशत वन तक के अंतर्गत होना चाहिए, ये आइडियल की बात कर रहा है, होने चाहिए की बात कर रहा है, ठीक है। इसके बाद में <clears throat> इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है 150, और 150 में क्वेश्चन है उत्तल लेंस की क्षमता होती है। आपको पता है उत्तल लेंस की क्षमता जो है वो धनात्मक रूप से है, क्लियर है। तो इस प्रकार से आपके सीईटी का जो थर्ड पारी या थर्ड जो राउंड है या थर्ड पारी है उसके क्वेश्चंस हमने देखे हैं। जीके का क्वेश्चंस इस बार जो आए हैं काफी वेरिएशंस हैं और काफी अलग-अलग जगह से पूछे गए हैं। ऐसा जो ट्रेंड बना हुआ था, जो आपके आप हमेशा जो राजस्थान का ट्रेंड बना हुआ था कि यहाँ से आएंगे इधर से आएंगे, आजकल का काफी वेरिएशंस हो गए। और खासकर देखा जाए पॉलिटी के क्वेश्चंस काफी अच्छे डिटेल में आ, आते हैं। इंडिया का कुछ पार्ट आने लगा है, तो यानी कि आपको डिटेलिंग आपकी स्टडी आवश्यकता है, तभी चीजें हो पाएगी। आपको जीके के अंदर हर पहलू को देखना पड़ेगा और खासकर करंट अफेयर्स को भी देखना पड़ेगा, तब जाके आपको हो पाएगा, ठीक है। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं जो अभी दे रहे हैं। तो इसका पेपर अभी जो चल रहा है सीईटी का फोर्थ राउंड का, तो जब 5 बजे या 6 बजे जो अभी राउंड इनका खत्म होगा तो उसके बाद आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग करवाई जाएगी आपके।